Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। चलो स्टार्ट करते हैं आज हम लोग pharmaceutics का नेक्स्ट लेक्चर, लेक्चर नंबर 20, जहां पे हम लोग पढ़ने वाले हैं powders एंड granules के बारे में। इसके अंदर चार टॉपिक हैं, insufflation, dusting powder, effervescent powders और एफरवेसेंट granules. तो ये सारा हम एक ही में कवर करेंगे, इसलिए थोड़ा सा लेक्चर लंबा होगा, थोड़ा ज्यादा नहीं, एक घंटे के आसपास लेक्चर चला जाएगा, ठीक है ना। तो रेडी होकर के बैठे, बिल्कुल पानी वानी लेकर के बैठे, ठीक है ना, और ध्यान से सुने इस लेक्चर को। इजी है, अगर जिन बच्चों ने टैबलेट्स को अच्छे से पढ़ लिया है तो काफी सारी चीजें पाउडर granules वहीं से कवर अप हो जाएगा, ठीक है। तो स्टार्ट करें। तो पाउडर और granules के बारे में आप लोग पहले से वाकिफ हैं, हमको बस यहां पर क्या करना है, उनको जो चार टॉपिक है उसके रेफरेंस में पढ़ना है। एक और चीज, पाउडर granules अपने आप में काफी बड़ा टॉपिक है, ठीक है ना, और उसके अंदर चार टॉपिक ही हमको पढ़ने हैं। तो थोड़ा सा हमें साइड में ही पढ़ना पड़ेगा, साइड मतलब इधर उधर का पढ़ना पड़ेगा थोड़ा सा, ताकि जो मेन कंटेंट है वो अच्छे से समझ में आ जाए। ओके, तो इंट्रोडक्शन की बात करें तो क्या है, powders are the simplest dosage form. सबसे सिंपल डोज फॉर्म है पाउडर, है ना। किसी भी चीज को घिस दो पाउडर बन जाता है, छाल आल ले लो, पेड़ की छाल ले लो, किसी चीज को लो, पाउडर बहुत आसान होता है। केमिकल को पाउडर, शुरुआत जो होती है वो पाउडर बनने से होती है, उसके बाद ही उसको कोई दूसरा रूप दिया जाता है। तो सबसे सिंपल dosage form है and the basis of many other solid dosage form, और कई सारे दूसरे सॉलिड dosage form पाउडर की हेल्प से बनाए जाते हैं, उनका बेस है। कैसे, हम सबको पता है टैबलेट और कैप्सूल बनने के लिए दवाई को सबसे पहले पाउडर के रूप में रखा जाता है, सॉरी बनाया जाता है, ठीक है। तो पाउडर तैयार होता है, उसी को पंच करके फिर हम टैबलेट बना लेते हैं, कैप्सूल के अंदर भर देंगे तो हमारा कैप्सूल तैयार हो जाता है, ठीक है। Powder were originally designed as a convenient mode of administration. शुरुआत में अगर हम पुराने जमाने में चले जाएं तो शुरुआत में क्या होता था, पेड़ की छाल है, जड़ें हैं, उनको घिस करके, मतलब पाउडर ही एक ऐसा सबसे सिंपल डोजेस होती थी जिसको बनाना बड़ा आसान होता था। तो कह रहा ओरिजिनली शुरुआत में पाउडर के रूप में ही दवाइयां दी जाती थी। Mode of administration, hard vegetable drugs such as roots, bark, wood, इन सबको हम लोग क्या करते थे, पाउडर के रूप में ही पेशेंट को दिया करते थे, ठीक है। अब powders की बात करें, ये तो हो गया इंट्रोडक्शन। powders क्या है, a pharmaceutical powder is a mixture of finely divided drugs. अब यहां पर टर्म आता है फाइनली। फाइनली मतलब होता है एकदम महीन, जैसे कि आटा पीस दिया जाता है ना, इस टाइप से, that is called एकदम महीन चूरा, बिल्कुल है ना, महीन पीसा हुआ, महीन पीसा हुआ एकदम। स्पेलिंग देख लेंगे, महीन पीसा हुआ, तो ये हो जाता है फाइनली डिवाइडेड। फाइनली डिवाइडेड मतलब हो गया अब उससे ज्यादा उसको ब्रेक हम नहीं कर पाएंगे, ठीक है। एंड और केमिकल ड्रग हो सकता है, कोई केमिकल हो सकता है, इन ड्राई फॉर्म, सूखा होगा, गीला नहीं होगा। Powders are solid dosage form. Dosage form का रूप कौन सा पाउडर का, solid.
Of medicament which are meant for internal और एक्सटर्नल यूज। पाउडर को हम लोग दोनों तरीके से इस्तेमाल करते हैं, खाने के पर्पज से भी इस्तेमाल करते हैं और बॉडी के ऊपर लगाने के पर्पज से भी, ठीक है ना, इसीलिए internal and external use. They are available in crystalline और अमॉर्फस फॉर्म। ये क्रिस्टलाइन एकदम हार्ड दानेदार या अमॉर्फस थोड़ा सा फ्लफी टाइप का रहेगा, इस टाइप से हमारे पास क्या है, अवेलेबल रहता है। The particle size of powder play an important role in physical, chemical and biological property of the dosage form. ये हमको पता है पार्टिकल साइज जितना छोटा होता है उतनी जल्दी घुलेगा, है ना। इसी टाइप से <clears throat> जो पार्टिकल का साइज होता है वो बहुत बड़ा रोल प्ले करता है उसकी physical, chemical property, physical property में और बायोलॉजिकल प्रॉपर्टी, बॉडी में जाके कितनी जल्दी घुलेगा, कितनी जल्दी ब्लड में पहुंचेगा, ये सारी बातें किस पर डिपेंड करती हैं, उसके पार्टिकल के साइज पर। ओके, फिर granules क्या है, ठीक है, तो granulation is the process in which primary powder, कह रहा है ग्रेन्यूल बनाना, ग्रेनुलेशन, ग्रेन्यूल में बदलना, वो प्रोसेस है जिसमें प्राइमरी पाउडर, जो अपने पाउडर एकदम फाइनली डिवाइडेड ड्रग जो था उसको हम लोग क्या करते हैं, powder particles are made to adhere, adhere मतलब होता है चिपकना, उन पार्टिकल्स को हम लोग आपस में चिपकाते हैं, ठीक है, to form a larger multi particle entities called granules, मतलब छोटे छोटे पार्टिकल्स होंगे तो, ठीक है ना, ध्यान रखना टैबलेट हम लोग ये पढ़ चुके हैं ग्रेनुलेशन, ये सारे पार्टिकल आपस में जुड़ जाएंगे और छोटा सा एक पार्ट बना लेंगे इस टाइप से, मतलब इस पार्टिकल से बड़े हो जाते हैं तो मोटे मोटे दानेदार, ठीक है ना, वही इसको हम granules कहते हैं, जो मोटा मोटा दानेदार चीज होती है। पाउडर को थोड़ा सा हल्का पानी डाल दो और छोटी छोटी गुंठलियां टाइप जो कहते हैं हम लोग, महीन सा बन जाता है granules, दानेदार, ठीक है ना। अब pharmaceutical granules typically have size range between 0.2 to 0.4 millimeter depending on their subsequent use. Subsequent use मतलब उसका आगे जाकर के हमें क्या इस्तेमाल करना है उसी के आधार पर उसकी जो रेंज रहती है 0.2 से 0.4 नैनोमीटर के बी-, ओ, मिलीमीटर के बीच में वेरी करती है। In many cases this will be the production of tablet और कैप्सूल। ज्यादातर ग्रेनुलेशन क्यों किया जाता है? क्योंकि हमें टैबलेट और कैप्सूल बनाने होते हैं, इसीलिए हम उसको ग्रेन्यूल में कन्वर्ट करते हैं। When granules will be made as an intermediate product and have a typical size range between 0.2 से 0.5 मिलीमीटर। तो यहां पर जब टैबलेट और कैप्सूल बनाना है तो यहां पर ग्रेन्यूल फाइनल प्रोडक्ट नहीं है। फाइनल प्रोडक्ट का मतलब क्या है कि हम ग्रेन्यूल को डायरेक्ट खा रहे हैं। जब टैबलेट और कैप्सूल बन रहा है तो हम granules को डायरेक्ट खा नहीं रहे हैं, वो बीच का है। फाइनल ग्रेन्यूल को हम लोग टैबलेट में कन्वर्ट कर देंगे या कैप्सूल की फॉर्म में कन्वर्ट कर देंगे। बात समझ में आ रही है? क्लियर। अब एडवांटेज ऑफ पाउडर और granules, क्या एडवांटेज है, क्यों हम लोग या पाउडर granules की फॉर्म में अगर डोज को इस्तेमाल कर रहे हैं तो उसके क्या बेनिफिट्स हैं? तो पहला बेनिफिट है solid preparation are more chemically stable. ये ज्यादातर क्या है, दूसरी जो लिक्विड dosage form है उसके कंपैरिजन में ज्यादा स्टेबल होती हैं देन लिक्विड वंस, ठीक है। Powders and granules are convenient form in which to dispense drug with a large dose. अगर हमें किसी बड़ी डोज, जैसा होता है ना कि, अ, कोई मेडिसिन है या जैसे मान लो कोई पाउडर है ना, प्रोटीन पाउडर वगैरह होता है, तो दो दो चम्मच निकाल करके दूध में डाल करके हमें खाना होता है। तो जब बड़ी डोज है जिसको हम टैबलेट या कैप्सूल में कन्वर्ट नहीं कर सकते, क्योंकि टैबलेट कैप्सूल छोटे छोटे होते हैं, निगलना होता है, ज़्यादा खाना है, इतना सारा पाउडर एक साथ लेना है, तो इतनी बड़ी टैबलेट तो निगल नहीं सकते हम लोग। तो वही कह रहा है कि अगर लार्ज डोज लेनी है हमको तो वो पाउडर या ग्रेन्यूल के फॉर्म में ही ले पाएंगे, उसको टैबलेट कैप्सूल में कन्वर्ट नहीं कर पाएंगे। क्लियर है? तो powders and granules are convenient, आसान फॉर्म होती है when which to dispense drug with a large dose. अगर बड़ी डोज में हमें ड्रग को डिस्पेंस करना है तो ये क्या है, कन्वीनियंट, आसान तरीका है। Orally administered powder and granules of soluble medicaments have a faster dissolution rate. अगर हम पाउडर के फॉर्म में लेते हैं या ग्रेन्यूल की फॉर्म में रहते हैं तो डायरेक्ट पेट में जाके उसका डिसोल्यूशन रेट खुलता बहुत जल्दी है वो, देन टैबलेट और कैप्सूल। टैबलेट कैप्सूल में हम सबको पता है, पढ़ रखा हम लोगों ने, पेट में जाएगा, पहले टैबलेट टूटेगी या कैप्सूल टूटेगा, डिसइंटीग्रेशन होगा, फिर उसके बाद डिसइंटीग्रेट होने में एक्स्ट्रा टाइम ले लेता है, वो टाइम यहां बच जाता है। फिर उसके बाद टैबलेट में क्या पंचिंग हो रखी है, फिर वो अलग अलग एक एक पाउडर का दाना अलग अलग होगा, तो इस तरीके से वहां टाइम ज्यादा है, तो यहाँ पे डिसोल्यूशन रेट फास्ट होता है। As these must first disintegrate before the drug dissolve. तो सबसे पहले क्या बोल रहा है, क्यों डिसोल्यूशन रेट पाउडर का या granules का ज्यादा है, क्योंकि टैबलेट और कैप्सूल को मस्ट फर्स्ट डिसइंटीग्रेट, सबसे पहले इनको टूटना होगा। किसको? टैबलेट को और कैप्सूल को। पहले ये टूटेंगे पेट में जाकर के, तब इसके अंदर से दवाई बाहर निकलेगी और वो फिर डिसॉल्व होगी। ये हम डायरेक्ट खा रहे हैं। क्लियर है बातें? नाउ पार्टिकल साइज, हम लोग पार्टिकल साइज एक नॉर्मल बात करें तो अगर मैं बोलूंगा कि आठ नंबर पार्टिकल साइज है, इसका मतलब वेरी कोर्स, काफी ज्यादा खुरदरा सा है, कोर्स है, खुरदरा कह लो, थोड़ा सा बड़ा है। बीस नंबर बोलूंगा तो थोड़ा सा कम बड़ा है, मॉडरेट कोर्स फोर्टी नंबर है, साठ नंबर फाइन, और बहुत ही महीन बात करूंगा तो अस्सी नंबर। तो नंबरों के हिसाब से हम लोग क्या है इनको कैटेगराइज कर देते हैं। महीन, बहुत महीन पाउडर या ग्रेन्यूल, बहुत बारीक बारीक granules, बड़ा बड़ा दाना, मोटा मोटा दाना, ठीक है ना। इसको आप ऐसे समझ सकते हो, granules को अगर समझना है तो आप सब लोगों ने कभी ना कभी बॉर्नवीटा अगर खाया है, बॉर्नवीटा खाया है तो बॉर्नवीटा में आप लोगों ने देखा होगा, जिन लोगों ने खाया, मैक्सिमम लोगों ने खाया होगा, ठीक है, उसमें दानेदार भी होता है और बहुत महीन भी होता है। वो दानेदार चीज होती है वो granules कह सकते हैं उसको हम लोग, ठीक है ना। इसको इस तरीके से समझ सकते हैं, या फिर हम कह सकते हैं, अभी हम आगे पढ़ेंगे, जो इनो तो पिया होगा या देखा होगा, इनो क्या है हमारा, यही आ जाएगा, जो उसका साइज है, तो साइज के हिसाब से इनो का साइज बहुत महीन है, जो बॉर्नविटा के अंदर granules पड़ जाते हैं वो थोड़े से बड़े होते हैं, तो साइज के हिसाब से हम लोग क्या है नंबरिंग कर देते हैं, तो वो उसके हिसाब से क्या है हमको पहचानना आसान होता है कि अच्छा आठ नंबर का है कि अस्सी नंबर का लेना है कि चालीस नंबर का लेना है।
Particle shape of powder and granules, तो ऐसा नहीं है कि हर बारी हमको गोल मिलेगा, ठीक है ना। हमको जो शेप है जब हम बनाते हैं पाउडर या granules तो स्फेरिकल स्मूथ भी मिल सकता है, राउंडेड ऐसा लंबा भी हो सकता है, एसिकुलर भी हो सकता है, लंबा लंबा भी हो सकता है, क्योंकि जब जो पाउडर का शेप होता है कई बार टूट फूट होती है तो लंबा चौड़ा कैसा भी हो सकता है। Spherical rough, spherical irregular, angular हो सकता है, ये एंगल से बने हुए हैं, एंगुलर ये भी एक एंगुलर है, कुन्ना नुकली जैसा निकला हुआ है। देन डेंड्राइटिक है ये, इलोंगेटेड इरेगुलर। तो कई सारे नाम हैं, तो कई सारे मतलब यहां से तुमको एक चीज दिमाग में सेट रखनी है कि कई सारे शेप हो सकते हैं, ठीक है ना। अगर हम पार्टिकल शेप की बात करें तो हर बारी स्फेरिकल स्मूथ होगा, इसकी कोई गारंटी नहीं है। क्लियर है बातें? ठीक। अब पाउडर का एडवांटेज क्या है? तो एडवांटेज हम सबको पता है, फिर से रिवाइज कर लेते हैं फटाफट। कैन यूज बोथ इंटरनली और एक्सटर्नली, हम लोग इसको दोनों तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं, खा भी सकते हैं और एक्सटर्नली बॉडी के ऊपर लगा भी सकते हैं। More stable than other dosage form, दूसरे डोजेस फॉर्म के कंपैरिजन में ये ज्यादा स्टेबल है। ये हम लोगों ने आई थिंक टैबलेट या कैप्सूल वाले फॉर्म में कहीं पे किया है तो वहां पे भी इसको हम लोगों ने कर रखा है। Flexibility of compounding and prescribing a specific quantity, flexibility है कि हमें 10 ग्राम देना है, 5 ग्राम देना है, 50 ग्राम देना है, कितना पाउडर देना है, ये फ्लेक्सिबिलिटी ऑफ कंपाउंडिंग, कितना ड्रग, अ, पाउडर देना हम ये हम, हमारे हाथ में रहता है। अच्छा, टैबलेट का क्या फिक्स हो गया, टैबलेट बन गई तो उतना ही है, कम देना तो तोड़ना पड़ता है, ज्यादा देना है तो नहीं दे सकते, तो 2 टैबलेट खानी पड़ेगी। हमें यहाँ जितना मर्जी देना है हम उतनी क्वांटिटी में पाउडर ले सकते हैं। Less chance of incompatibility, incompatibility मतलब <clears throat> दूसरे के साथ जो इंटरेक्शन होता है, ड्रग इंटरेक्शन, उसके चांसेस कम होते हैं। Rapid onset of action, action बहुत जल्दी होता है। इजी टू कैरी, कैरी करना आसान होता है। Large quantity also can be administered conveniently, अगर बड़ी क्वांटिटी में हमें ड्रग को देना है तो पाउडर है, भरा चम्मच से और दे दिया। ये भरा चम्मच से एंटीबायोटिक वगैरह की बात नहीं हो रही कि भर भर के चम्मच खा रहे हैं, ठीक है ना। पाउडर के अलग अलग रूप हैं, जैसे मैंने बताया इनो है, ठीक है, जैसे मैंने बताया अपना, आ, प्रोटीन powders हैं, इनकी भी, ये सब भी इसके अंदर इंक्लूडेड होते हैं, ठीक है। मोर इकोनॉमिकल बिकॉज ये ज़्यादा इकोनॉमिकल है, सस्ता है, क्योंकि no special equipment is required for preparation, केवल चूरा ही तो करना है, पीस दिया बन गया पाउडर, उसके अलावा हमें कुछ नहीं करना, बड़े बड़े पैकेट लिए उसमें पैक कर दिया, तो इसलिए सस्ता पड़ता है ये। क्लियर है बातें। डिसएडवांटेज क्या है? अगर पाउडर कड़वा है या खाने के बाद जी मछल, मतलब भाई मुंह से अगर डायरेक्ट खाओगे, अच्छा टैबलेट या कैप्सूल क्या होता है सीधा पेट में चली जाती है, तो उसका टेस्ट तो हमको पता नहीं चलता, लेकिन पाउडर जब जाएगा <coughs> तो मुंह से होता हुआ जाएगा, जीभ में टकराएगा, तो कड़वापन लग सकता है, नॉइजियस, जी मिचला सकता है, उसका टेस्ट गंदा सा हो सकता है, है ना, unpleasant taste. Drugs can not be prepared in the powder form.
तो ऐसे जो पाउडर हैं जो कड़वे हैं, नॉइजियस हैं, अनप्लेजेंट टेस्ट हैं, उनको हम लोग पाउडर फॉर्म में प्रिपेयर नहीं कर सकते। डेलिक्यूशेंट एंड हाइग्रोस्कोपिक ड्रग, है ना, डेलिक्यूशेंट होता है जो हवा पानी, हवा के साथ मिलके, नमी के साथ मिलके पानी बन जाता है, या हाइग्रोस्कोपिक जो नम हो जाएगा फिर चिप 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 जैसा हो जाएगा। Can not be dispense in powder form, क्योंकि भाई बार बार पाउडर खुलता है ढक्कन तो नम लग जाएगा, वो लिक्विड फॉर्म में बदल जाएगा या चिप चिप हो जाएगा, जैसा बरसात में नमक हो जाता है, तो दिक्कत है फिर। Drug which get affected by atmosphere are not suitable. ऐसी ड्रग्स जो एटमॉस्फेयर हीट है, टेम्परेचर उससे अफेक्टेड होते हैं, तो उनको बार हम पाउडर फॉर्म में नहीं दे सकते, क्योंकि पाउडर बार बार खोलना पड़ेगा तो एटमॉस्फेयर के टच में आएगा। डिस्पेंसिंग टाइम इज कंज्यूमिंग, जो डिस्पेंसिंग टाइम होता है, टैबलेट क्या है, खोला खाया गटक गए। इसमें क्या हो, खोलेंगे, पाउडर लेंगे, घोलेंगे, मिलाएंगे, ये सारे फंक्शंस रहते हैं इसमें। Less quantity can not be weighed conveniently on dispensing balance. Powder क्या होता है या ग्रेन्यूल जो पाउडर है, अगर लेस क्वांटिटी जो है हमको वेट करनी है, मान लो हम दो ग्राम या एक ग्राम पाउडर लेना चाहते हैं तो बड़ा झंझट रहता है। छोट थोड़ी क्वांटिटी का, बड़ा क्वांटिटी का तो भरा और डाला, सौ ग्राम पचास ग्राम बीस ग्राम तौल लिया फटाक से, लेकिन लेस क्वांटिटी अगर हमें तौलनी है तो उसमें क्या है, दिक्कत आती है। ठीक है, less quantity can not be weighed conveniently, आसानी से हम लेस क्वांटिटी को वे नहीं कर सकते हैं। डिस्पेंसिंग बैलेंस, जो बैलेंस होता है ना, इसमें हम तौल तौल के पैकेट बनाते हैं, कम क्वांटिटी को तौलना थोड़ा सा मुश्किल होता है। क्लियर है बातें? तो पाउडर के एडवांटेज और डिसएडवांटेज हो जाते हैं हमारे पास। फिर आता है कि पाउडर को प्रिपेयर कैसे करना है, तो बड़ा आसान काम है, इसमें तो कुछ है ही नहीं। क्या करना है, पहले हम उसे रिड्यूसिंग द पार्टिकल साइज, जिसे हम कम्यूनिशन भी कहते हैं, और फिर प्रोसेस ऑफ ब्लेंडिंग, फिर मिक्सअप कर देंगे। अगर उसके अंदर दो चार पाउडर होंगे तो उनको मिला देना है, पहले पीस देना है और फिर मिला देना है। क्लियर है? तो कम्यूनिशन पीसना और ब्लेंडिंग मिलाना, तो ये सब हमको पता है। अब कम्यूनिशन की बात करें ऑन स्मॉल स्केल, अगर छोटे स्केल की बात करें, छोटे स्तर पे बात करें, the pharmacist reduces the size of chemical substances by grinding them in mortar and pestle. छोटे स्केल पे फार्मासिस्ट क्या है, ये हमको पता ही है, ये रहा मोर्टार पेशल, घुमा घुमा के पीसा, पाउडर बनाया, दे दिया पेशेंट को। अब अब final grinding action is accomplished by using mortar with a rough surface. Mortar pestle दो टाइप के आते हैं, एक अपना चीनी मिट्टी वाला होता है जिसे हम पोर्सलिन कहते हैं, और एक ग्लास वाला होता है। ग्लास वाले में क्या होता है, बहुत महीन या बारीक नहीं पीस पाता है क्योंकि चिकना होता है। महीन या बारीक पीसने के लिए इसको नीचे क्या होना पड़ेगा, खुरखुरा होना पड़ेगा, रफ होना पड़ेगा। तो वही कह रहा है, a final grinding action is accomplished, मतलब पूरा किया जाता है। एक अगर फाइन ग्राइंडिंग करनी है, महीन पीसना है, तो अकम्प्लिश किया जाएगा, पूरा किया जाएगा by using a mortar and pestle as a porcelain mortar than one which with a smooth surface as a glass mortar. ठीक है ना, तो हम लोग महीन पीसना है, फाइनल पीसना है, तो ग्लास मोर्टार का इस्तेमाल नहीं करेंगे, हम पोर्सलिन वाले का इस्तेमाल करेंगे। Grinding a drug in mortar to reduce its particle size is termed as trituration और कम्यूनिशन। ये जो हम इसमें ग्राइंड करके इसको, इसका साइज रिड्यूस कर रहे हैं, इसको हम ट्राइट्यूरेशन या कम्यूनिशन दोनों के नाम से बुला सकते हैं।
क्लियर है बातें, बात समझ में आ रही है? अब देखो ब्लेंडिंग, ब्लेंडिंग का मतलब क्या है? मिक्स करना। ब्लेंडिंग का मतलब क्या है? मिक्स करना, यानी कि जो हमारे पास ड्रग आ गया उसको हम लोग क्या करें, मिक्स करें। अब ब्लेंडिंग के तरीके हैं, when two और more powdered substances are to be combined, जब दो या दो से अधिक पाउडर को हमें क्या करना है, कंबाइंड करना है to form a uniform mixture, जिससे कि एक यूनिफॉर्म मिक्सचर तैयार हो। It is best to reduce the particle size of each powder. तो सबसे सही तरीका है कि हम जितने भी पाउडर हैं उन सब का पार्टिकल साइज पहले रिड्यूस कर लें, लगभग सेम साइज कर लें तो ज्यादा अच्छा है, ठीक है। Individually before weighing and blending, तो सबका साइज रिड्यूस किया। अब depending on the nature of the ingredient the amount of powder powders may be blended by spatulation, trituration, sifting और टम्बलिंग। तो किस प्रकार का पाउडर है और क्या नेचर है उसके आधार पे हम लोग तीन चार तरीके हैं उसको हम लोग ले सकते हैं। जैसे पहला स्पैचुलेशन, यहां पर क्या करना है, वो देखा ना, जैसे देखो एक पाउडर ये ले लिया, मतलब दो पाउडर एक ऊपर एक डाले, ऐसे ऐसे करके मिला दिया, फिर ऐसे ऐसे करके मिलाया खिसका दिया, मिलाया खिसका दिया, है ना, जैसे स्पैचुलेशन है, ऐसे ऐसे करके मिलाया खिसका दिया, फिर वापस इसको मिलाएंगे, फिर इधर खिसकाएंगे, तीन चार बार ऐसे ऐसे करके, है ना। मान लो दो पाउडर हैं, उनको आपस में मिलाया खिसका दिया, मिलाया खिसका दिया, मिलाया और खिसका दिया। तो स्पैचुलेशन, स्पैचुला की हेल्प से हम मिलाते हैं, ऐसे ऐसे करके खिसका दिया, फिर मिलाया खिसका दिया। जस्ट लाइक जैसे कि तुम लोग देखते होगे कि हम लोग जब वो करते हैं मसाला वगैरह जब होता है ना करके, आ, मकान बनता है तो मसाला मतलब सीमेंट और मोरम वगैरह जब मिलाते हैं तो कैसे वो उसका फावड़ा होता है उसकी हेल्प से मिलाता है, फिर वो तो खैर वहीं पर रखना होता है, तो मिला मिला के फिर इधर खिसकाता भी रहता है, फिर जब भरता है फाइनली तसले में, ठीक है। तो ये छोटे लेवल का स्पैचुला है। तो स्पैचुलेशन इज ब्लेंडिंग, ब्लेंडिंग मतलब होता है मिक्स करना, नोट कर लें, ब्लेंडिंग मतलब मिक्स करना। Small amount of powder by movement of spatula, spatula को मूव कराना है through them on the sheet of paper और एन ऑइंटमेंट टाइल, कोई ऑइंटमेंट टाइल होती है या शीट ऑफ पेपर है जिसके ऊपर हमें इसको क्या कराना है, मूव कराना है, ठीक है। It is not suitable for large quantity. अब स्पैचुला की हेल्प से करना, बहुत ज्यादा पाउडर है तो, तो क्या है सर, आ, बहुत ज्यादा टाइम लगेगा। तो छोटे स्केल पे लैब में कर रहे हैं या छो-, छोटी सी फार्मेसी में कर रहे हैं तो, तो ये ठीक है, बड़े स्केल पे करने के लिए ये प्रोसेस सही नहीं है। तो it is not suitable for large quantities of powder और फॉर powders कंटेनिंग पोटेंट सब्सटेंस। अगर पाउडर के अंदर बहुत ही ज्यादा पावरफुल ड्रग है तो ये तरीका सुटेबल नहीं है। Because homogeneous blending is not as certain as other method. यहां पे ब्लेंडिंग तो हो रही है बट उतनी ज्यादा होमोजीनियस, उतनी ज्यादा होमोजीनियस मतलब एक तार कि बिल्कुल एक समान मिल जाए, उतनी ज्यादा नहीं होती है।
बात समझ में आई? स्पैचुलेशन हो गया। नाउ ट्राइट्यूरेशन। ट्राइट्यूरेशन में क्या है, वही दो पाउडर लिया, घुमा दिया, मिल गया, ट्राइट्यूरेशन हो गया। तो ट्राइट्यूरेशन में be employed both to comminute and to mix powder, यानी कि यहाँ पे थोड़ा साइज ही बड़े-बड़े हैं और उनको मिक्स भी करना। दो पाउडर डाल दिया हमने जिनका साइज थोड़ा बड़ा-बड़ा था, तो घुमाना पीसना शुरू किया, पिस भी जाएँगे और वो दोनों आपस में मिल भी जाएँगे। That is trituration. If simple admixture, admixture मतलब मिलाना है, if simple admixture is desired without the special need for combination the glass mortar is usually preferred. अगर सिंपल हमें मिक्स करना है, केवल मिक्स करना है without the special need of combination, हमको पीसना नहीं है, केवल मिक्स करना है, तो हम लोग ग्लास वाले मोर्टार का इस्तेमाल कर सकते हैं। बातें समझ में आ रही हैं? क्लियर है? ट्राइट्यूरेशन, दो पाउडर को लेके मिलाया, पीसना शुरू कर दिया, वो पीस भी जाएँगे और मिल भी जाएँगे। केवल मिलाना है तो ग्लास मोर्टार का इस्तेमाल कर सकते हैं हम लोग। ओके, शिफ्टिंग। शिफ्टिंग देखो बेटा क्या होता है। शिफ्टिंग एक तरह से इसको ऐसे समझाया हुआ है, यहाँ पे ऐसा भी हो सकता है कि हम लोग छान रहे हैं, ठीक है ना। मान लो हमने क्या कर दिया यहाँ पर, आ, मेरे पास दो पाउडर हैं, ठीक है, पीस के रख लिए मैंने दो पाउडर। अब है क्या यहाँ पे, कुछ तो दाने इसके बहुत महीन होंगे और कुछ दाने थोड़े से बड़े होंगे, कुछ दाने और बड़े होंगे, इसमें भी क्या होगा, कुछ महीन होंगे, कुछ दाने और बड़े होंगे, ठीक है। ये ए है और ये बी है। तो हमने क्या किया, दोनों को डाल दिया यहाँ पर, जैसे लाल और ये जो, जो दो या तीन दोनों है। तो देखो सबसे बड़े बड़े दाने हैं वो अलग छट जाएँगे, जो सबसे महीन दाना ए का होगा, सबसे महीन दाना बी का होगा, वो यहाँ पर दोनों आपस में मिक्स करके अलग होते चले जा रहे हैं। और ये आकर यहाँ पर एकदम जो यहाँ पे हमें मिक्सचर मिलेगा ना, वो दोनों को एकदम साफ सुथरा मिलेगा। ये ऐसे शफल होता रहता है, तो वो सबसे महीन दाना ए और बी का दोनों एक साथ निकल के बाहर आएगा और दोनों क्या हो जाते हैं, मिक्स हो जाते हैं। शिफ्टिंग सिंपल सा, ठीक है। तो क्या कह रहा है, पाउडर में also be mixed by passing them through sifters like those used in the kitchen to sift flour. जो छानते हैं ना इस तरीके से, ऐसा भी कर सकते हैं भाई। सिंपल समझे हम लोग, पाउडर ए ले लिया पहले, छलनी में डाला, हिला लिया, वो पूरा यहाँ पर आ गया, ठीक है। फिर हमने क्या लिया, पाउडर बी ले लिया, हिला लिया, छान लिया, तो दोनों के महीन पाउडर मिल गए। उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, उस पूरे पाउडर को लेकर छलनी में डालेंगे, हिला देंगे, पूरा मिल जाएगा, ठीक है ना। तो हम देख सकते हैं यहाँ पर ये हिल रहा है, तो एक तो आपस में मिक्सिंग भी चल रही है, आपस में मिक्सिंग भी चल रही है, और ये महीन वाले जो एक साथ है पार्ट वो एक साथ आ जाएगा। Sifting result in light fluffy product, है ना। छानने के बाद देखा ना आटा कैसे फ्लफी होता है, गुदगुदा गुदगुदा टाइप का रहता है, हल्का उसका एयर रहती है, तो हल्का क्योंकि महीन महीन दाना आता है, फ्लफी, फ्लफी मतलब उसके अंदर एयर होती है, तो काफी हाथ डालो तो अंदर घुस जाता है ना एकदम से, that is called fluffy. This process is not acceptable for incorporation of potent drug. Potent drug के लिए ये प्रोसेस सही नहीं है इनटू ए डाइल्यूएंट पाउडर, यानी कि अगर हम पोटेंट ड्रग को डाइल्यूएंट पाउडर से मिलाना चाह रहे हैं, अब ये क्या होता है पोटेंट ड्रग डाइल्यूएंट पाउडर, इसको समझेंगे, अभी एक प्रोसेस आएगी।
कि अगर पोटेंट ड्रग होता है तो हम उसमें डायलुएंट मिलाते हैं, और किस प्रोसेस क्या होता है मिलाने का उसको डिटेल में समझेंगे, ठीक है ना। तो फिलहाल अभी इतना समझे, पोटेंट ड्रग का मतलब क्या होगा, ये लिया जाएगा मान लो पांच, पांच ग्राम और डायलुएंट, क्योंकि पांच ग्राम इतना ज्यादा पावरफुल है, हम पांच ग्राम एक साथ नहीं दे सकते हैं, हमको पॉइंट फाइव ग्राम हर बार में देना है। अब पॉइंट फाइव ग्राम को तौलना बहुत मुश्किल है, तो हम लोग करते क्या है, डायलुएंट को एक दूसरा पाउडर लेते हैं जो इनर्ट है, मान लो स्टार्च ले लिया, ठीक है, सौ ग्राम ले लिया, इस फाइव ग्राम को इस सौ ग्राम में मिला लेते हैं, ठीक है ना, या दस ग्राम ले लिया, जिससे कि उसमें से उसके फिर दस भाग करेंगे, हर भाग में कितना आएगा, पॉइंट फाइव ग्राम आएगा, तो थोड़ा सा बल्क हो जाएगा वो। बात समझ में आ रही है? तो इस तरीके से हम मिला के बड़ा बना लेते हैं, और फिर जब ये सौ ग्राम पांच ग्राम मिल जाएगा, टोटल एक सौ पांच ग्राम हो जाएगा, उसके इस हिसाब से हम फिर डिवाइड करते हैं खुराक को, दस पंद्रह जो भी डिवाइड करने पर आ जाएगा कि उसमें खुराक में हमें कितना ये पोटेंट ड्रग हमें पॉइंट फाइव ग्राम ही मिले। बात समझ में आ रही है? तो एक इनर्ट पाउडर को हम पोटेंट पाउडर से मिला लेते हैं, फिर उसकी खुराक बना लेते हैं, और हर खुराक में हमें ये वाला जो पोटेंट ड्रग होता है वो उतनी अमाउंट में अवेलेबल होता है जितना हमें चाहिए होता है। अब तौलना आसान होता है, क्योंकि अब क्या है, टोटल एक पाँच और सौ, एक सौ पाँच ग्राम हो गया है, उसके डिवाइड कर लेते हैं तो वेट करना उसको फिर आसान हो जाता है, समझेंगे अभी इसको। Now tumbling, tumbling हम लोग पढ़ चुके हैं पहले भी। क्या होता है, एक मशीन होता है, उसके अंदर पाउडर भर दिया जाता है, फिर ड्रम जैसा ऐसा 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 डमरू जैसा ऊपर नीचे ऊपर नीचे होता रहता है, इसके अंदर का जो पाउडर होता है वो आपस में मिल जाता है, टम्बलिंग, ठीक है ना। तो another method of mixing powder is tumbling the powder in a rotating chamber. एक रोटेटिंग चैम्बर है, उसके अंदर टम्बल करा रहे हैं, ठीक है, ये मान लो चैम्बर है ये, ठीक है, ऐसे होगा ये, फिर ऐसा हो जाएगा, ऐसा होगा, तो पूरा पाउडर यहां, फिर पूरा पाउडर यहां, तो आपस में क्या हो रहा है, ये मिक्सअप हो जाएगा। पढ़ चुके हैं इसको हम लोग। Special small scale and large scale motorised powder blenders mix powder by tumbling them. छोटे स्केल पे या बड़े स्केल पे जो ब्लेंडर्स होते हैं, मोटराइज मोटर लगी होती है, वो मिक्स करते हैं पाउडर को टम्बलिंग के द्वारा, ठीक है। मिक्स मतलब बड़े स्केल मतलब मान लो आपको पचास किलो सौ किलो पाउडर को एक साथ मिक्स करना है, तब फिर हम इसका इस्तेमाल करेंगे। Mixing by this process is through, is through, समझे बात को, mixing by this process is through, इसके साथ जो मिक्सिंग होती है वो थ्रू, थ्रू मतलब पूरी कंप्लीट एकदम, मतलब फिर क्या एकदम पार्ट बाय पार्ट मिल जाता है, ठीक है। यानी कि हम उसको एक पार्ट उठाएंगे तो उसके अंदर दोनों कंपाउंड बराबर मात्रा में मिलेंगे हमको, बट टाइम कंज्यूमिंग होता है, यानी कि इससे सबसे अच्छी थ्रू मतलब सबसे अच्छी मिक्सिंग है, ठीक है। फिर हम कहीं से भी कोई मतलब पूरा मिक्सअप हो गया, मान लो एक पाउडर पड़ा हुआ है, इसके अंदर ए और बी क्या है, मिक्सअप है, फिर हम कहीं से भी उठा लें, दस ग्राम चाहे यहां से उठा लें चाहे दस ग्राम यहां से उठा लें, तो पांच ग्राम यहां पे ए मिलेगा और पांच ही ग्राम बी मिलेगा।
ठीक है ना। तो यहाँ मिक्सिंग एकदम बहुत फाइन होती है, अच्छी मिक्सिंग होती है। Such blenders are widely employed in industry, industry में इस्तेमाल होते हैं ज्यादातर, as mixers that use motorised, uh, blades to blend powder in a large vessel. ठीक है, तो कह रहा है इंडस्ट्री में इस्तेमाल होते हैं, मोटराइज्ड ब्लेड्स होते हैं, उसे मिक्स करने में हेल्प करते हैं। नोट करें, देखो वही वाली बात आ रही है। If powders being combined are unequal in quantity, अगर पाउडर जो कंबाइन किए जा रहे हैं वो अनइक्वल इन क्वांटिटी है, then geometric dilution method is used. Unequal quantity आ गया, अनइक्वल क्वांटिटी, ये 5 ग्राम, ये 100 ग्राम। तो ज्योमेट्रिक डाइल्यूशन क्या होता है? ज्योमेट्रिक डाइल्यूशन ये बेटा इंपॉर्टेंट है, ध्यान से सुनेंगे इसको कि ज्योमेट्रिक डाइल्यूशन क्या होता है। अगर पाउडर एक 5 ग्राम है, एक 100 ग्राम है, एक 50 किलो है, एक 100 किलो है, अगर इनको मिक्स करना है तो हम लोग ज्योमेट्रिक डाइल्यूशन मेथड का इस्तेमाल करते हैं। बहुत सिंपल है, कुछ नहीं करना ज्योमेट्रिक डाइल्यूशन में। देखो करना क्या है, geometric dilution is the process by which a homogeneous mixture, एक होमोजीनियस एक समान मिक्सचर और इवन डिस्ट्रीब्यूशन, इवन डिस्ट्रीब्यूशन मतलब एक तार, इवन मतलब एक तार डिस्ट्रीब्यूशन, एक समान मिला हुआ, of two और मोर सब्सटेंसेस इज अचीव्ड। एक या एक से ज्यादा सब्सटेंस जो होते हैं उनको एक समान मिलाने के लिए हम लोग ज्योमेट्रिक डाइल्यूशन का इस्तेमाल करते हैं। This method is used when potent substances must be mixed with a large amount of diluent. जो अभी पढ़ रहा था मैं पोटेंट वाला, अब होता क्या है समझते हैं और कैसे होता है। The potent drug and an approximately equal volume of diluent are placed in a mortar and thoroughly mixed by trituration. तो यहाँ पे क्या हुआ, जैसे मान लो सपोज क्या करना था हमको, यहाँ पे नीचे एग्जांपल भी दिया हुआ है, ऊपर वाला जो एग्जांपल मैंने किया उससे बताता हूँ। मान लो मेरे को 5 ग्राम को जैसे 100 ग्राम में मिक्स करना था, तो शुरुआत में किससे करूंगा, पहले 5 ग्राम यहां से लूंगा और 5 ग्राम यहां से ले लूंगा, ठीक है, 5 ग्राम ये लूंगा, 5 ग्राम इसका लूंगा, दोनों मिक्स कर लूंगा। मिक्स करके कितना बन गया, 10 ग्राम। फिर यहां से 10 ग्राम और लूंगा, फिर दोनों को मिक्स कर लूंगा, फिर ये क्या हो जाएगा 20 ग्राम। फिर यहां से 20 ग्राम लूंगा, मतलब जितना जितना पाउडर बनता जाएगा, ये डाइल्यूएंट ज्यादा वाला पाउडर है उतना उतना मैं लेता चला जाऊंगा। बात समझ में आ रही है? देखो वही चीज यहां बता रहा है। ओके, अ, यहां क्या कर रहा है, a second portion of diluent. अब देखो क्या कर रहा है, the potent drug and an approximate equal volume of diluent. Potent drug कितना लिया हमने, 5 ग्राम, और इक्वल वॉल्यूम ऑफ डाइल्यूएंट वही 5 ग्राम ले लिया, are placed in mortar and thoroughly mixed by trituration, और फिर उसको अच्छे से मिला लिया। लेकिन हमें मिलाना कितना है टोटल, 100 ग्राम, अभी 5 निकला है, 95 ग्राम बचा हुआ है अभी। फिर क्या है, सेकंड पोर्शन ऑफ डाइल्यूएंट, अब क्या है दोबारा से डाइल्यूएंट का एक पोर्शन लेंगे equal in volume to the powder mixture. अब जो सेकंड वॉल्यूम लेंगे, ठीक है, ये 10 ग्राम, ये उतना लेंगे अब जो second volume diluent, this is diluent, इसका वापस उतना पोर्शन लेंगे जितना कि हमारा बनके ये 10 ग्राम तैयार हो गया है। यही भाषा ये कह रहा है, our second portion of diluent equal in volume of the powder mixture, यानी कि कितना बन गया 10 gram, in the mortar, powder mixture जितना मोर्टार में मौजूद है, is added and trituration is repeated. और वापस से क्या किया जाएगा, ट्राइटुरेशन को रिपीट कर दिया जाएगा, ट्राइटुरेशन वापस से रिपीट कर दी जाएगी। बात समझ में आ रही है? फिर मिक्स कर दिया हमने, हमने इसको क्या कर दिया, वापस से मिक्स कर दिया। फिर the process is continued, equal volume of diluent are added to the powder mixture in the mortar until all of the diluent is incorporated. ये प्रोसेस बार-बार चलती रहेगी। यहाँ 5 10 हो गया था, फिर 20, फिर 20 ले लेंगे, जब तक ये सारा डाइल्यूएंट यूज नहीं हो जाता है तब तक ये प्रोसेस चलती रहेगी। ठीक है, नीचे देखो इसका एक एग्जाम्पल दिया हुआ है मैंने, समझते हैं एग्जाम्पल को। For example, if a dose of potent drug is 120 mg, जो पोटेंट ड्रग है उसकी डोज कितनी है, 120 mg है। While mixing entire quantity 120 mg of potent drug is taken and to it 120 mg of diluent are added. हमको 120 mg को डाइल्यूएट करना है, मिलाना है, तो हमने 120 mg potent drug ले लिया और 120 mg diluent ले लिया, मिक्स कर दिया and mix thoroughly. The resulting 240 mg mixture of potent drug and diluent is again mixed with further 240 mg of diluent. तो यहाँ पे हमने क्या किया है, 120 मेरे पास पोटेंट वाला था, तो इसी में हमने क्या कर दिया, 120 डाइल्यूएंट मिला दिया। टोटल मिलकर कितना हो गया, 240। ठीक है, अब वापस से हम इसमें फिर 240 mg डाइल्यूएंट को क्या करेंगे, ऐड कर देंगे। टोटल मेरा कितना हो जाएगा, टू टू फोर हंड्रेड एट्टी हो जाएगा। अब उस 480 में 120 क्या होगा, थोरोली मिक्सअप हो गया, ठीक है ना। तो उससे क्या है, मेरा बल्क बढ़ गया और मैं इसके फिर पार्ट डिवाइड करूँगा और इसके डोज बना दूँगा मैं। बात समझ में आ रही है? अच्छा, इसका हुआ क्या, अब ये भी समझ लेते हैं। टोटल कितना हो गया, ये टोटल हो गया 240, 240, 480। ठीक है, अब बात समझना। अब अगर मैं इस 480 का, ये 480 क्या हो गया, मिलीग्राम हो गया, ठीक है, यानी कि 480 मिलीग्राम के अंदर कितना पोटेंट ड्रग मौजूद है, 480 के अंदर 120 mg मौजूद है। तो अब मैं क्या करूँगा, 400 mg, यानी कि जब इसको बड़े लेवल पे करूँगा तो जब भी मैं 400 mg तोलूँगा तो उसके अंदर कितना वेट तुल जाएगा पोटेंट ड्रग का, 120 mg वेट निकल के बाहर आएगा। यानी कि जब मैं 480 mg की पाउडर, 480 mg पाउडर खाऊँगा तो एक्चुअल में दवाई कितनी जाएगी मेरे अंदर, 120 mg। तो क्यों किया ऐसा, क्योंकि 120 mg को वेट करना थोड़ा डिफिकल्ट है, या अभी तो थोड़ा बड़ा अमाउंट हो सकता है और छोटा अमाउंट होता तो उसको वेट करना थोड़ा सा क्या डिफिकल्ट है, ठीक है ना। अब जैसे यही था मान लो, जैसे मैंने बताया था पांच ग्राम था, ठीक है ना, पांच ग्राम पोटेंट और ये डाइल्यूएंट। इसके अंदर पहले कितना मिला है, पांच, कितना हो गया दस, फिर इसके अंदर कितना मिला लिया दस, कितना हो गया ये बीस, ठीक है, फिर इसके अंदर कितना मिला है बीस, तो कितना हो गया ये चालीस, फिर वापस कितना मिला देंगे चालीस, तो कितना हो जाएगा ये अस्सी। तो अब अस्सी ग्राम पाउडर के अंदर कितना पोटेंट ड्रग है, पांच ग्राम, तो अस्सी ग्राम को तौलना आसान है। बात समझ में आ गई? This is the geometric dilution. ये प्रोसेस आपको पता होनी चाहिए, क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। अब आगे आते हैं क्लासिफिकेशन ऑफ पाउडर, ठीक है। अब इस क्लासिफिकेशंस के अंदर ही हमारे पास हमारे मेन टॉपिक आएंगे, ठीक है। अभी तक आप लोगों को लग रहा होगा कि इंसफ्लेशन वगैरह नहीं आया बेटा। इंसफ्लेशन को लेकर के ये सारी चीजें, यानी कि जो ऊपर चीजें पढ़ा रहा हूं, जितने हमारे पास टाइप्स हैं इंसफ्लेशन, ठीक है, और एफर्वेसेंट पाउडर, वो सब क्या है, powders हैं, उन सब के अंदर ये सारी प्रोसेस लागू होती है। तो कल को अगर क्वेश्चन आ जाता है कि बताओ आप इंसफ्लेशन का ज्योमेट्रिक डाइल्यूशन कैसे करेंगे, तो तुम कहोगे ये तो हमारा था ही नहीं इंसफ्लेशन में। तो बेटा ज्योमेट्रिक डाइल्यूशन पाउडर के ऊपर अप्लाई होता है, और पाउडर की जितनी कैटेगरी है, ठीक है, simple powder, compound powder, powder inclose in sachet, tablet triturant, anti acid, laxative, ठीक है, जितनी पाउडर की कैटेगरी है उन सब के ऊपर वो सारी बातें लागू होती हैं। क्लियर है? अब क्लासिफिकेशन की बात करें तो मोटा मोटा यहां पे तीन तरह की क्लासिफिकेशन है, powder for internal use, powder for external use और स्पेशल पाउडर, ठीक है। जो इंटरनल यूज करना है उसको फर्दर दो पार्ट में तोड़ा हुआ है, डिवाइडेड पाउडर। डिवाइडेड मतलब जिसको हम लोग क्या कर दिया है, पाउचेस के अंदर पैक करके मार्केट में आता है, जैसे कि अपना इनो वगैरह है, ठीक है। इसमें सिंपल पाउडर होता है जिसके अंदर एक ही प्रकार का इंग्रेडिएंट होता है। कंपाउंड पाउडर होता है जिसके अंदर ए, एक से ज्यादा दो या तीन प्रकार के एक्टिव इंग्रेडिएंट्स यानी कि दवाइयां होती हैं इसके अंदर। Powder enclose in sachet, sachet पहले हुआ करता था राइस के चावल के बनी हुई फिल्म होती थी, उसके अंदर पैक किया जाता था। और टैबलेट ट्राइटुरेट, तो हम पढ़ चुके हैं पहले, खैर। फिर बल्क पाउडर, एंटासिड वगैरह आता है, ठीक है ना, जैसे कि इनो, ठीक है, इनो का आजकल शीशी आती है, उसमें थोड़ा सा निकाल के घोल लेते हैं। पाउचेस भी आते हैं, यानी कि बल्क पाउडर जो एंटासिड है उसका सिंपल पाउडर यानी कि डिवाइडेड पाउडर की फॉर्म में भी आता है, बल्क में भी आता है। और लग्जेटिव, लग्जेटिव यानी कि ईसबगोल की भूसी वगैरह लग्जेटिव बल्क पाउडर में आता है, ठीक है। Powder for external use, dusting powder, जख्म वगैरह के ऊपर डाल देते हैं या पाउडर लगा लिया ऊपर खुजली वगैरह हो रही है, ठीक है, उसके अंदर मेडिकेटेड और सर्जिकल दो आएगा, इसी के अंदर हम पढ़ेंगे, ठीक है। डस्टिंग पाउडर है, पाउडर फॉर एक्सटर्नल, इसमें इंसफ्लेटस है, डाउशे है और डेंटिफ्राइसिस है। इंसफ्लेशन हमारे सिलेबस में है, ठीक है। तो पाउडर फॉर एक्सटर्नल यूज के अंदर कौन आ गया, इंसफ्लेशन। मार्क करेंगे बेटा, पाउडर फॉर एक्सटर्नल यूज के अंदर कौन है, इंसफ्लेशन, इसको हम डिटेल में पढ़ेंगे।
फिर उसके बाद आता है हमारे पास स्पेशल पाउडर, जिसके अंदर यूटेक्टिक मिक्सचर्स और एफरवेसेंट पाउडर, ये भी अपने सिलेबस में है, एफरवेसेंट पाउडर, ठीक है। तो स्टार्ट करें फटाफट पढ़ना जो अपने काम की चीजें हैं, ठीक है। अब क्या थोड़ा थोड़ा पढ़ लेते हैं इसके बारे में। डिवाइडेड पाउडर का मतलब क्या है? डिवाइड मतलब जिसको डिवाइड कर दिया गया है, जिसको डिवाइड टुकड़ों में बांट दिया गया है, वही है हमारे पास क्या, डिवाइडेड पाउडर। तो divided powders are single dose, मैंने बताया ना सिंगल डोज होता है, जैसे कि अपना इनो का पाउच था, एक ही बार में डाला और पी गए, ठीक है। Of powder drug individually wrapped in cellophane, metallic foil और पेपर। रैप किए होते हैं सेलोफेन के अंदर या मेटेलिक फॉइल के अंदर या पेपर के अंदर। The divided powder is a more accurate dosage form, ये मार्क करेंगे बेटा, क्योंकि ऑलरेडी कंपनी की तरफ से ना नाप करके भरा जा रहा है, तो इसकी एक्यूरेसी ज्यादा होती है। अच्छा, बल्क में क्या होता है, हम लोग चम्मच से निकालते हैं, तो चम्मच का कुछ आइडिया नहीं लगता है, तो ये ज्यादा एक्यूरेट है डिवाइडेड वाला देन बल्क पाउडर, ठीक है ना। तो कह रहा था divided powder is more accurate dose form than bulk powder. ये वन मार्क्स क्वेश्चन है कि कौन ज्यादा एक्यूरेट होता है, because the patient is not involve in measurement of the dose. क्योंकि यहां पर क्या है, जो डिवाइडेड पाउडर है वहां पे ऑलरेडी डोज नप के आ रही है ऊपर से, तो यहां पर मेजरमेंट करने की जरूरत हमको नहीं है। Then cellophane and foil enclosed powder are better protected from external environment until the time of administration than paper enclosed powder. तो यहाँ पे एक बात बता रहा है, जिन पाउडर को हम लोग सेलोफेन प्लास्टिक का होता है या फॉइल जो होती है हमारी एल्यूमिनियम वाली, इसके अंदर पैक होकर के powders आते हैं, वो ज्यादा क्या रहते हैं, सेफ रहते हैं, एनवायरमेंट का इफेक्ट उनके ऊपर नहीं आता है, बजाय इसके जो, आ, जो पाउडर पेपर के अंदर पैक करके आते हैं, ठीक है ना, पेपर के अंदर मॉइस्चर वगैरह जा सकता है या पेपर गीला हो सकता है, तो उनकी सेफ्टी उतनी अच्छी नहीं है। Divided powders are commercially available in foil, cellophane और पेपर पैक्स, ठीक है। ऊपर ये वाला कहीं ना कहीं ऑटोमेटिक ये वाले पॉइंट ही यहां से पता चल रहा है कि डिवाइडेड पाउडर तीन तरह की कैटेगरी में डिवाइड होकर मतलब पैक होकर के आते हैं, फॉइल में, सेलोफेन में और पेपर पैक्स में। देन आता है बेटा bulk powders. They are mixture of finely divided drugs and और chemicals in a dry form that may be intended for internal use oral powders, ठीक है ना, बल्क फॉर्म में आते हैं ये। Okay, powders are dispensed in bulk when the dose accuracy is not important. यहां पर पाउडर को बल्क में एक बड़े से डिब्बे में डाल के रख दिया गया, यहां पर डोज की एक्यूरेसी का फर्क नहीं पड़ता, चम्मच निकाला कभी थोड़ा कम है कभी थोड़ा ज्यादा है, उससे फर्क नहीं पड़ेगा, ठीक है ना। प्रोटीन पाउडर है, दो चम्मच खाने, कभी चम्मच भर के ले ली, कभी चम्मच थोड़ी खाली है, तो फर्क नहीं पड़ता उससे। Contain several doses and supplied in wide mouth container. अब इसके अंदर जाहिर सी बात है हमको दो दो चम्मच खानी है तो दो दो चम्मच करके मिलाओगे तो उसके अंदर करीब पचास डोज बन जाएंगी। तो इसके अंदर कई सारी डोजेस होती हैं और वाइड माउथ कंटेनर, इसका मुंह होता है कंटेनर का काफी चौड़ा होता है, जिससे कि हमको उसमें से पाउडर निकालना आसान रहे। Non potent substance like antacid और लग्जेटिव, एग्जाम्पल के तौर पे यहाँ एग्जाम्पल लिखेंगे, यहाँ पे एग्जाम्पल कौन आएगा, नॉन पोटेंट सब्सटेंसेस।
जो कि पावरफुल सब्सटेंस यानी कि हमारे एंटीबायोटिक्स वगैरह जो नहीं होंगी ना, उनको ही हम बल्क पाउडर के तौर पे दे सकते हैं, क्योंकि वो पावरफुल होती है, नुकसान पहुंचा सकती हैं। एंटासिड वगैरह है, थोड़ा सा कम ज्यादा ले लोगे, फर्क नहीं पड़ता उससे, ठीक है। Now bulk powder for external use and this is important, यहां पे तुम्हारे सारे टॉपिक कवर हो जाएंगे। They are mixture of finely divided non potent drug, ठीक है। अब देखो बल्क पाउडर की बात आएगी तो यहां पर हमेशा किसके जिक्र रहेगा, नॉन पोटेंट। पोटेंट ड्रग कभी भी बल्क में नहीं आएंगे, वो हमेशा डिवाइडेड फॉर्म में आएंगे। क्लियर होगी बात? तो, अ, बल्क पाउडर की बात करें, they are mixture of finely divided non potent drug in a dry form, सूखे होते हैं ये, that may be intended for external use, available in multiple doses, ठीक है। ये एक्सटर्नल यूज के लिए होते हैं और अवेलेबल इन मल्टीपल डोज, है ना, जैसे डस्टिंग पाउडर वगैरह होता है, थोड़ा थोड़ा डाल लेते हैं हम लोग इस प्रकार से। क्लियर है? नॉन पोटेंट होगा, मतलब पोटेंट मतलब कोई ऐसी, ऐसा पाउडर नहीं होगा कि हाथ पे लगाया थोड़ा ज्यादा गिर गया तो पता चला स्किन को जला दिया, नुकसान पहुंचा, इस टाइप का पाउडर नहीं होगा। अब इसके अंदर आता है डस्टिंग पाउडर, इंसफलेशन, स्नफ्स और डेंटिफ्राइसिस। डेंटिफ्राइसिस सबको पता है, d pharmfirstyear में पढ़ा था हम लोगों ने। अच्छा फर्स्ट ईयर तो चल ही रहा है हम लोगों का, सॉरी, यानी कि डेंटिफ्राइसिस उसमें पढ़ रखा है फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री में, ठीक है। तो डस्टिंग पाउडर की बात करें तो दो टाइप के हैं, एक होता है मेडिकल और एक होता है सर्जिकल। तो मेडिकल की बात करें, they are used for superficial skin conditions. बेटा ये सब चीजें मार्क करनी है। डस्टिंग पाउडर दो प्रकार के हैं, एक मेडिकल है। मेडिकल में क्या है, जो स्किन के ऊपर की कंडीशन होती है उसके लिए हम इसका इस्तेमाल करते हैं। They should not be used for application to open wound, खुले जख्मों पर हम इसका इस्तेमाल नहीं करेंगे। अगर जख्म खुला है तो वहां पे इसका इस्तेमाल नहीं किया जाएगा, या स्किन टूटी हुई है तो वहां पे इसका इस्तेमाल नहीं होगा। The label should be clearly specify this point, और उसका जो लेबल होगा वहां पे क्लियर कट बात लिखी होगी कि should not be apply on wound और broken skin. We need not sterilize the ingredients of this powder, but we must be sure that they are not containing pathogen. हमें इसे स्टरलाइज करने की जरूरत नहीं होती है यूज करने से पहले, बट ये श्योर रहना है कि इसमें किसी प्रकार का पैथोजन मतलब माइक्रो ऑर्गेनिज्म ना हो। Body dusting powder have a wide appeal because of smooth feel. अब जो बॉडी के डस्टिंग पाउडर होते हैं जो शरीर पे लगाए जाते हैं, ये काफी ज्यादा वाइड अपील, काफी अच्छा लगता है। क्यों? क्योंकि स्मूथ फील काफी अच्छा लगता है, लगाने के बाद एक कूल होते हैं। जैसे हम है ना नाइसिल पाउडर लगा रहे हैं, वो भी एक तरह का क्या है, मेडिसिन ही है। नाइसिल पाउडर जो आता है ना गमौरियों के लिए, तो ये कैसा होता है, इसका स्मूथ, काफी स्मूथ लगता है। वाइड अपील का मतलब एक तरह से कह लो कि हमें काफी अच्छा लग रहा है, खुशनुमा लग रहा है। क्यों? क्योंकि ये स्मूथ होते हैं, कूलिंग इफेक्ट आता है which they impart while they temporarily absorb moisture. Cooling effect कहां से आता है? पाउडर, पाउडर को डालते हो उसमें बड़ा ठंडा ठंडा लगता है, तो उसमें होता क्या, वो पाउडर ना बहुत महीन होते हैं, ठीक है, और उसमें जो powders की जो क्षमता होती है खास तरह के होते हैं, वो हमारी बॉडी से क्या खींच रहे हैं, मॉइस्चर।
एब्जॉर्ब मॉइस्चर, और मॉइस्चर खींचने के साथ साथ जो होता है ना, मतलब मॉइस्चर का मतलब होता है तो बॉडी की हीट भी खींचती है, और जब बॉडी की हीट खींचती है तो क्या होता है, ठंडा लगता है। जस्ट लाइक पसीना जब सूखता है, है ना, पसीना आ गया, जब पसीना सूखता है तो बॉडी को ठंडा लगता है। क्यों? जो पसीने के व-, अ, जो वेपर्स होते हैं हमारी बॉडी के, वो हीट को लेकर के उड़ जाते हैं, फिजिक्स पढ़ी होगी, तो हमें ठंडा लगता है। सेम कॉन्सेप्ट यहाँ लगाया हुआ है। The cooling effect is due to extra heat loss due to large surface area of talc particle. जो हीट का लॉस होता है पाउडर डालने पर हमारी बॉडी से, उसकी वजह से हमको कूलिंग इफेक्ट लगता है। एग्जाम्पल दे दिया इसका एक हमारे पास, टाल्क 51 ग्राम, केओलिन 15 ग्राम, प्रेसिपिटेटेड चॉक 21 ग्राम, zinc stearate 3 gram, boric acid 5 gram, salicylic acid 5 gram और परफ्यूम क्वांटिटी सफिशिएंट, जितना परफ्यूम डालना है खुशबू के लिए उतना डालेंगे तो हमारे पास ये एक बनके तैयार हो जाएगा। क्लियर है? अब यहाँ पे कुछ बातें हमें समझनी है। टाक, टाक है ना, हम लोग पाउडर को टाक, टालकम पाउडर बोल देते हैं, उसके अंदर मेजर क्वांटिटी, मेजर जो क्वांटिटी होती है पाउडर के अंदर, बल्क जो डस्टिंग पाउडर होते हैं उसके अंदर टाल्क पाया जाता है। Talc is a major ingredient in medicated dusting powder. 1 marks question बेटा मार्क करेंगे। जो इंग्रेडिएंट्स होते हैं मेडिकेटेड डस्टिंग पाउडर के अंदर, उसके अंदर सबसे ज्यादा मात्रा में जो चीज पाई जाती है वो टाल्क पाई जाती है, इसे हम उसे टाल्कम पाउडर बोल देते हैं। ठीक है, okay. Which should have good slip characteristics, चिकनापन जो आता है इसी की वजह से आता है। Covering power and body adhesion, इसके अंदर कवरिंग पावर है, पूरी बॉडी को अच्छे से कवर करता है, और बॉडी एडेशन, बॉडी से अच्छे से चिपक भी जाता है ये। ठीक है। The slip and adhesion property, जो इसका चिकनापन है और जो चिपकने वाली प्रॉपर्टी है of medicated dusting powder essentially depend on talc. जो मे-, जितना भी मेडिकेटेड पाउडर है, डस्टिंग पाउडर है ना, जो हम लोग डालते हैं अपनी बॉडी के ऊपर छिड़कते हैं, उसके अंदर जो स्लिप प्रॉपर्टी और एडेशन प्रॉपर्टी है वो टाल्क की वजह से ही आती है। इसीलिए टाल्क को पढ़ना और समझना जरूरी है। क्लियर है बातें? आगे आते हैं। Talc should be free from bacteria and therefore sterilized grade should only be used. Talc को बैक्टीरिया फ्री होना चाहिए और यही वजह है कि इसका स्टेरिलाइज ग्रेड, स्टेरिलाइज मतलब हम लोग स्टेरिलाइज करने के बाद ही इसका यूज करते हैं। टू इंप्रूव एडेशन प्रॉपर्टी, है ना, to improve adhesion property, adhesion को इंप्रूव करने के लिए कि बॉडी से अच्छे चिपका रहे, metallic stearate, metallic stearate such as zinc stearate और magnesium stearate and kaolin are incorporated. Mark करेंगे बेटा कि जो डस्टिंग पाउडर होते हैं बॉडी से चिपक जाए ना, छूटे नहीं जल्दी से, तो उसके लिए हम लोग ये मेटेलिक स्टीरेट्स का इस्तेमाल करते हैं। टू इंप्रूव एब्जॉर्बेंसी, एब्जॉर्ब करें मॉइस्चर वगैरह को बॉडी से, magnesium carbonate, starch, kaolin and precipitated chalk are used in combination, है ना।
कि वो एब्जॉर्ब हो, ठीक है। तो उनकी एब्जॉर्बेंसी को इंप्रूव करने के लिए हम लोग मैग्नीशियम कार्बोनेट, स्टार्च, केओलिन और प्रेसिपिटेटेड चॉक का इस्तेमाल करते हैं। Zinc oxide and titanium dioxide at low level along with earth colour. Zinc oxide का इस्तेमाल करते हैं और टाइटेनियम डाइऑक्साइड का इस्तेमाल करते हैं along with earth colours can be incorporated and should be sufficiently powerful to cover the base odour. जो पाउडर होता है हमारा उसमें बेस ऑर्डर, उसकी जो थोड़ी सी अलग सी स्मेल होती है, उसको कवर करने के लिए हम लोग जिंक ऑक्साइड और टाइटेनियम डाइऑक्साइड का इस्तेमाल करते हैं। Other ingredient sometime include are boric acid to act as skin buffering agent, उसका पीएच को मेंटेन रखेगा, and fused silica to give powder a lower density, जिससे कि पाउडर की डेंसिटी लोअर हो जाए तो फ्लफी टाइप का रहेगा थोड़ा सा। Salicylic acid for antibacterial action and aluminium chloride is also incorporated as an antiperspirant, पसीना ना आए। तो ये कुछ चीजें, यानी कि एक उसके अंदर कौन-कौन से इंग्रेडिएंट हैं उन सबकी यहाँ पे बात हुई है। और टाक तो स्पेशल है, वो तो हर किसी में होता ही होता है। क्लियर है? तो मेडिकेटेड, उम्मीद कर रहा हूं मेडिकेटेड डस्टिंग पाउडर क्लियर हो गया है। डस्टिंग पाउडर दो प्रकार के हैं, मेडिकल या मेडिकेटेड। क्लियर है? चलें आगे। अब सर्जिकल, सर्जिकल का मतलब क्या हो गया? ऑब्वियसली बात है, सर्जिकल का मतलब हो गया ये वो पाउडर है जहां पे जख्म होंगे, कट लगेंगे, वहां वहां पर ये इस्तेमाल होंगे। ऊपर मेडिकेटेड वाला जख्मों पे इस्तेमाल नहीं कर सकते थे। Okay, surgical dusting powder must be free from pathogenic micro organism and hence it must be sterilised before their use. क्योंकि डायरेक्ट हम लोग जख्मों पे इस्तेमाल कर रहे हैं तो इसलिए पैथोजन इसके अंदर नहीं होना चाहिए, और यही वजह है कि हम लोग इसको पहले से स्टरलाइज करते हैं इस्तेमाल करने से पहले। ठीक है, because they are used in body cavities and are applied on wounds. Body की जो कैविटीज हैं उनमें इस्तेमाल हो रहा है इसका, और हम लोग जख्मों पर भी इसका इस्तेमाल करते हैं। They are spread on burnt areas, जो जला हुआ पार्ट है बॉडी का, जल गया, उस पर इस्तेमाल करेंगे। And place on the umbilical cords for infants. जो इन्फेंट्स होते हैं उनकी जो नाभि जो होते हैं, जो क्या कहते हैं नाल होती है, जो काटते हैं, काटने के बाद जो जख्म रह जाता है उसको सुखाने के लिए भी इस पाउडर का इस्तेमाल होता है। अम्बिलिकल कॉर्ड काटने के बाद वहां पे उस पाउडर को रख दिया जाता है। The dusting powders are mainly used for their antiseptic, astringent, absorbent, antiperspirant and antipruritic action. Dusting powder का मेनली इस्तेमाल क्यों होता है? एंटीसेप्टिक होते हैं ये, है ना, इन्फेक्शन नहीं होने देंगे। एस्ट्रिंजेंट होते हैं, है ना, एस्ट्रिंजेंट पता है ना, जो क्या करते हैं, श्रिंकिंग का काम करते हैं। एब्जॉर्बेंट होते हैं, एंटीपर्सपिरेंट होते हैं और एंटीप्रूराइटिक, खुजली नहीं होने देंगे।
क्लियर है? These powder usually contain an antibacterial agent like chlorhexidine and hexachlorophene. इसके अंदर एक एंटीबैक्टीरियल एजेंट भी पाए जाते हैं कुछ, जैसे कि क्लोरहेक्सिडीन और हेक्साक्लोरोफिन। ये बेटा सब वन मार्क्स क्वेश्चन तुम्हारा क्रिएट हो सकता है, तो याद रखेंगे किसके अंदर क्या होता है। द डाइल्यूएंट इज स्टेरिलाइजेबल, ठीक है, जो डाइल्यूएंट होते हैं वो डाइल्यूएंट पता है ना, अभी हमने पढ़ा था ज्योमेट्रिक डाइल्यूशन में, डाइल्यूएंट क्या होते हैं, जो पोटेंट ड्रग में मिलाए जाते हैं। तो इसमें जो डाइल्यूएंट इस्तेमाल करेंगे वो स्टेरिलाइजेबल होना चाहिए, ताकि हम उस, आ, मतलब उसको स्टेरिलाइज कर सकें। स्टेरिलाइज कर सकेंगे तो उसके अंदर पैथोजेंस नहीं आएँगे। कौन कौन है? Maize starch which is also called absorbable dusting powder. तो सिंपल सिंपल बातें हैं, कुछ खास नहीं है। द मेजर इंग्रेडिएंट इंक्लूड, अब सर्जिकल पाउडर के अंदर मेजर इंग्रेडिएंट कौन कौन पाए जाते हैं? Talc, starch, kaolin, antiseptic, astringent, absorbent, antiperspirant and antipruritic agent. ये सारे एजेंट इसके अंदर मेन खास करके पाए जाएँगे। एग्जाम्पल की बात करें, जैसे कि नियोस्पोरिन पाउडर है, ठीक है, composed of following ingredient bacitracin, neomycin और पॉलीमिक्सिन। ये क्या है, एक तरह के एंटीबायोटिक के नाम दे दिए। इसके अलावा ये सब चीजें भी इसके अंदर मिलाई जाएँगी। क्लियर है? अब आता है इंसफ्लेशन, ठीक है ना, जो अभी हमारा सबसे पहली हेडिंग जो हमारे कोर्स में दी गई है। बट बेटा डायरेक्ट अगर मैं इंसफ्लेशन पढ़ा देता कि हाँ insufflation are medicated dusting powder, ये बात अब आपको समझ में नहीं आती। मेडिकेटेड डस्टिंग पाउडर, ये जो इसमें पहली लाइन लिखी है ना, ये आपको पल्ले नहीं पड़ती कि ये क्या हो गया। आप कहते हैं अच्छा दवाई वाली तो कोई हो गई उसको इस्तेमाल करते हैं, लेकिन यहाँ से क्वेश्चन क्रिएट होगा। अब यहाँ पर आप क्या इंसफ्लेशन को बड़ा कर सकते हैं। बड़ा करने का मतलब क्या है, इंसफ्लेशन को बड़ा करने के लिए मेडिकेटेड डस्टिंग पाउडर आ गया यहाँ पर। अब थोड़ा सा एक्सप्लेनेशन मेडिकेटेड डस्टिंग पाउडर का आप कर सकते हैं, उसके बाद फिर इंसफ्लेशन को एक्सप्लेन कर सकते हैं। इस प्रकार से आप क्या है उसमें थोड़ा लंबा लिख पाएँगे क्वेश्चन का आंसर। समझ में आया खेल कहाँ पर है इसका सारा, ठीक है। तो these are medicated dusting powder, इतना बोलते ही, अब इतना बोलते ही इंसफ्लेशन के अंदर जो मेडिकेटेड डस्टिंग पाउडर की जो प्रॉपर्टीज मैंने ऊपर करवाई हैं वो सारी यहाँ पर नहीं करवाई। तो यानी कि आप जैसे ही बोलेंगे मेडिकेटेड डस्टिंग पाउडर ये है, तो अगर इंसफ्लेशन फाइव मार्क्स में आ रहा है, सपोज फाइव मार्क्स में आ गया या एक दो स्टेट में है जहाँ क्वेश्चन आठ नंबर में भी आए हैं, तो शुरुआत कहाँ से करेंगे, it is a medicated dusting powder. फिर थोड़ा सा मेडिकेटेड डस्टिंग पाउडर में जो ऊपर बताया था उसके बारे में थोड़ा सा एक्सप्लेन करेंगे कि ये होते हैं मेडिकेटेड डस्टिंग पाउडर, ठीक है। और मेडिकेटेड डस्टिंग पाउडर होते हैं meant for introduction into body cavities. One marks question याद रखेंगे इसको। बॉडी कैविटीज में हम लोग इसका इस्तेमाल करते हैं such as nose, throat, ear, vagina, ठीक है, with the help of an apparatus known as insufflator, powder blower. Powder यहाँ भर लिया, यहाँ दबा देते हैं, यहाँ से नोजल से ऐसे पाउडर का पूरा स्प्रे निकलता है, कान में डालना है, नाक में डालना है, गले में डालना है या वेजाइना के अंदर डालना है। तो इस तरह से इंसफलेटर जो पाउडर को ब्लो करें, है ना, पाउडर को फूंक देते हैं हम लोग, तो इस टाइप से ब्लो करने के लिए ये इंसफलेटर्स आते हैं।
It sprays the powder into stream of finely divided particles all over the site of application. ये स्प्रे करता है पाउडर को इनटू स्ट्रीम, एक धार, पाउडर की एक धार निकालता है अपने अंदर से फाइनली पाउडर का, जिससे कि वो पूरा ऑल ओवर द साइट, वो जब जैसे ना लोग किसी को पाउडर को फूके तो ऐसे पाउडर फैल के जाता है, तो वैसे ही ऐसे फैल के निकालता है, जो जितना एरिया होता है पूरे एरिया पे पाउडर जाकर के चिपक जाएगा। इसीलिए इसका इस्तेमाल होता है कि पाउडर को ऐसे हाथ से लेके लगाएंगे तो कान आन के अंदर, नाक के अंदर लगा पाना पॉसिबल नहीं है। इसको लेके ऐसा कर देंगे, दबा दिया तो पूरे नाक के अंदर जहां जहां पूरा नाक कवर कर लेगा ये। Insufflation are used to provide local effect, ध्यान रखेंगे लोकल इफेक्ट, ठीक है। As in the treatment of ear, nose and throat infection with antibiotics और to produce systemic effect of drug that is destroyed in the gastrointestinal tract, ठीक है। तो कह रहा है कि हम लोग या तो लोकल इफेक्ट, इफेक्ट के लिए इसका इस्तेमाल करते हैं, लोकल इफेक्ट होगा, बॉडी में कहीं और इसका इफेक्ट नहीं होगा, एक तरह से सिस्टमिक इफेक्ट नहीं होगा, या फिर कह रहा है as in the treatment of ear, nose and throat infection with antibiotics और to produce systemic effect of drugs that is destroyed in gastrointestinal tract, या फिर अगर हमें किसी ड्रग का सिस्टेमिक इफेक्ट करवाना है और वो ड्रग क्या है कि जीआईटी, पेट के अंदर जाके डिस्ट्रॉय हो जाते हैं, यानी कि अगर हम एक कोई एंटीबायोटिक है उसको खाएंगे, मान लो कान में दर्द है, उसको हमने खाया और खाने से क्या हो गया, पेट में गया, पेट के एसिड ने, एंजाइम ने उसको तोड़ दिया, उस दवाई के असर को कम कर दिया, तो हम लोग डायरेक्ट इसकी हेल्प से कान में डालेंगे, कान से कहां होगा वो, फिर एब्जॉर्ब होगा हमारे सीधा ब्लड में, तो हमारे पेट में नहीं जाएगा। वही ये बात कहना चाह रहा है। और to produce systemic effect of drug that is, जो ड्रग डिस्ट्रॉय हो जाते हैं गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल ट्रैक्ट में जाकर के, मार्क करेंगे इस चीज को। अब like aerosols, uniform dose may not be obtained by insufflation. Aerosols होते हैं ना जो पंपिंग टाइप के करते हैं, तो भाई जब हमने पंप किया है, ब्लो किया है, तो हो सकता है कहीं पाउडर कम गया है, कहीं पाउडर ज्यादा लगा है किसी हिस्से में जाकर के, तो यूनिफॉर्म डोज पॉसिबल नहीं है। एग्जाम्पल देख लो, क्रोमोलिन सोडियम पाउडर और कंपाउंड किलोक्विन पाउडर यूएसपी। क्लियर है बातें? Snuffs not in course but इसी के अंदर है, तो थोड़ा सा देख लो स्नफ्स होते क्या हैं। Finely divided solid dosage form of medicament which are inhaled into the nostrils. ये भी क्या है, finely divided solid dosage form, powder के रूप में ही है, सॉलिड है, मेडिकामेंट विच आर इनहेल्ड, नाक के अंदर सूंघा जा रहा है पाउडर के रूप में। किसके लिए क्यों सूंघा जा रहा है? उसके एंटीसेप्टिक प्रॉपर्टी की वजह से, ब्रोंकोडायलेटर है ना, जब चेस्ट में जकड़न होगी उस, उस केस में, या डीकंजेशन, नाक में जकड़न है या उस लिए, वो दवा जा करके तीन इफेक्ट दिखाएगी, एंटीसेप्टिक, ब्रोंकोडायलेटर या डीकंजेशन। उनको हम स्नफ्स कहते हैं, जो नाक के थ्रू पाउडर को हम डायरेक्ट जैसे वो करते हैं ना, नशा करते हैं, ठीक है, <laughs> आ जा। अब डेंटिफ्राइसिस हम पढ़ चुके हैं, लेकिन पाउडर है तो यहाँ हम थोड़ा थोड़ा उसको ले ले रहे हैं। मेन हमको क्या पढ़ना था यहाँ पर, इंसफ्लेशन, लेकिन उसके अंदर कुछ और चीजें भी हैं, ठीक है। ये एक्स्ट्रा जो एक एक दो दो पॉइंट हम एक्स्ट्रा लेके क्यों चल रहे हैं बेटा, क्योंकि कुछ स्टेट्स में थोड़ा सा क्या है, चीजें इधर उधर से पूछ ली गई हैं, तो हम उसको लेकर सब कुछ कवर करके चलेंगे। एटलीस्ट हमें हेडिंग के बारे में पता होना चाहिए। डेंटिफ्राइसिस क्या होते हैं? Tooth powder, powder which are applied with the help of brush और cleaning the surface of teeth. वो पाउडर जो ब्रश की हेल्प से हम लोग दांतों को साफ करने के लिए यूज कर रहे हैं। They contain a suitable detergent और सोप, एब्रेसिव, एब्रेसिव जो घर्षण करते हैं, और फ्लेवर, स्वाद के लिए कोई चीज उसके अंदर पड़ी होती है जैसे कि हमें उसका फ्लेवर भी अच्छा लगता है। एब्रेसिव्स क्या होते हैं? Calcium sulphate, magnesium carbonate, sodium carbonate and sodium chloride. Simple and compound powders for internal use, ठीक है, ओके। तो ये बात समझ में आई। डेंटिफ्राइसिस क्या हो गया, ये टूथ पाउडर हो गया। फिर उसके बाद एक पाउडर आता है, ये लाइन यहां पर हटा देंगे, ये यहां पर कुछ रॉन्ग टाइप हो गया है, ठीक है। अब आगे आते हैं, डेंटिफ्राइसिस हो गया। फिर यहाँ पे एक डाउशे powders भी आते हैं। Douche powders are intended to be used as antiseptic. Douche powder क्या होते हैं? एंटीसेप्टिक की तरह यूज किए जाते हैं फॉर और cleansing agent for a body cavity. Body में जो कैविटीज होती हैं उनको साफ करने के लिए। Most commonly for vaginal use. सबसे ज्यादा इसका इस्तेमाल कहां होता है? वेजाइना को क्लीन करने के लिए। Although they may be formulated for nasal, otic और ऑप्थेल्मिक यूज आल्सो। ये नाक, कान और आंखों के लिए भी डाउशे पाउडर बनाए जा सकते हैं, लेकिन सबसे ज्यादा इसका इस्तेमाल किसके लिए होता है? वेजाइनल कैविटी को क्लियर करने के लिए। तो आखिरकार ये डाउशे पाउडर में अलग से स्पेशल क्या है? तो स्पेशल ये है, to perform a vaginal douche a mixture of water and other ingredient is placed in bottle और बैग। यहां पर क्या होता है, हमें पा-, पाउडर को पानी के अंदर घोलना पड़ता है, बस ये एक अलग चीज है इसके अंदर। घोलने के बाद the mixture is then spread और स्क्यूटेड अपवर्ड इनटू the vagina. उस पाउडर की बोतल को ऊपर करके वेजाइना के, वेजाइना में क्या करते हैं हम लोग, स्प्रे कर देते हैं उसका, ठीक है। The fluid then wash out of the vagina, ठीक है ना। वो जो फ्लूइड होता है वो वेजाइना को क्या कर देगा, क्लीन कर देगा। क्लियर है? तो यहाँ पे सिंपल क्या, हमें पानी की हेल्प लग रही है पाउडर को घोलने के लिए, और फिर हम उसको जो पानी सोल्यूशन बनके तैयार हो गया है वो उसको हम लोग वेजाइना के अंदर क्या कर देते हैं, स्प्रे कर देते हैं, या पाइप के उसमें एक, अ, खास तरह की बोतल आती है, उसकी नो-, उसमें आगे नोजल लगी होती है, उसकी हेल्प से हम उसको वेजाइना में डाल करके वॉश कर देते हैं। क्लियर है?
और dosage powder formulation often include aromatic oils. जो डाउशे पाउडर होते हैं उसके फॉर्मुलेशन में एरोमेटिक ऑयल्स का इस्तेमाल होता है। It becomes necessary to pass them through a sieve 40 से 60 to eliminate agglomeration and to ensure complete mixing. ठीक है, जो डाउशे powders होते हैं उनको क्या होता है, सीव नंबर 40 और 60 से पास कराना होता है, जिससे कि वो आपस में चिपके नहीं, ठीक है ना, और कंप्लीट मिक्सिंग हो जाए। तो ये बातें ठीक है, थोड़ा सा वो है, इसको केवल यहाँ तक आप याद रखेंगे, ये दो पॉइंट इसके डाउशे पाउडर के, ठीक है ना। एक्स्ट्रा जो उन बच्चों के अंदर कैपेसिटी है एक्स्ट्रा याद रखने के लिए, वो लोग एक्स्ट्रा याद कर सकते हैं। They can be dispense either in wide mouthed glass, obviously बात है, एक चौड़े से ग्लास बॉटल के अंदर, और in powder boxes, but the former are preferred because of protection affordable against air and moisture, है ना। माउथ, अ, वाइड चौड़े ग्लास वाला जो बोतल होती है उसमें क्या होता है, मॉइस्चर वगैरह नहीं जाता है, तो वो ज़्यादा प्रीफरेबल रहता है, ठीक है। अब हमारे पास फिर से थोड़ा सा बैक जाते हैं हम लोग ताकि चीज़ें समझ में आए। क्या पढ़ रहे थे हम लोग? Bulk powders for external use, ठीक है ना, bulk powder for internal use, divided powder, divided powder पढ़ा हम लोगों ने, क्लियर हुआ। फिर bulk powder for internal use समझा हमने, ये क्या होते हैं। फिर हमने bulk powder for external use, ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट था, इसके अंदर हमारा, आ, ये डस्टिंग पाउडर कवर हो गया, दूसरा हमारा क्या कवर हुआ, इंसफलेशंस कवर हो गए, ठीक है ना, क्लियर होगी बातें। अब चौथे नंबर पे आता है हमारे पास सिंपल एंड कंपाउंड पाउडर। तो ये हमने बताया सिंपल कंपाउंड पाउडर क्या होता है, ठीक है। Each individual dose is enclosed in paper, ये एक पेपर के अंदर बंद होती है। सिंपल कब बोलते हैं, जब उसके अंदर एक ही इंग्रेडिएंट होता है, एक ही तरह की मेडिसिन होती है। कंपाउंड कब बोलते हैं, जब उसके अंदर दो या दो से अधिक मेडिसिन को मिक्स किया जाता है, ठीक है। The minimum quantity of powder should not be less than 100 M G. जो मिनिमम क्वांटिटी होती है पाउडर की वो 100 एम जी से कम नहीं होनी चाहिए। Simple powder, a simple powder contain only one ingredient either in crystalline और अमॉर्फस फॉर्म। एग्जांपल, सिंपल पाउडर का एग्जांपल यहां दे दिया है, जैसे कि aspirin 300 M G make powder and send 6 doses. 300 M G का पाउडर बनाया और 6 डोजेस में डिवाइड कर दिया, है ना, यानी कि पचास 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 ग्राम में, और फिर दे दिया पेशेंट को। Compound powder, a compound powder contain 2 और more ingredient which are mixed and then divided into desired number of individual doses, ठीक है ना। जो कंपाउंड पाउडर है उसको हम लोग उसमें दो या दो से अधिक इंग्रेडिएंट्स मिक्स किए जाते हैं और फिर उसको डिवाइड कर देते हैं desired number of individual doses में। इसका एग्जांपल देख लें, जैसे कि पैरासिट, एस्प्रिन और पैरासिटामोल और कैफीन, ठीक है, और इन सबको मिक्स करने के बाद इसको 8 डोज में डिवाइड कर दिया और पेशेंट को दे दिया, वो एक एक डोज वो लेगा और खाएगा। क्लियर है? तो सिंपल और कंपाउंड का मतलब क्लियर हो गया। सिंपल मतलब एक इंग्रेडिएंट और कंपाउंड का मतलब दो या दो से ज्यादा इंग्रेडिएंट मिला करके जब पाउडर बनाया जाता है तो उसे हम कंपाउंड पाउडर कहते हैं।
Okay, powders enclosed in cassettes and capsule. तो कैप्सूल का तो हमको पता है अच्छे से। कैशेट्स क्या होते हैं? कैशेट्स बेटा क्या होता है समझो, the pharmacist would use a cachet machine. पहले क्या होता था, कैशेट मशीन इस्तेमाल होती थी, एक खास तरह का डिवाइस है, स्पेशल डिवाइस है, to enclose major dose of powder within two rice paper half. बस इतना सा कॉन्सेप्ट है। राइस का पेपर बनाया जाता है, राइस को चपटा करके उसके पेपर बनाए जाते थे और उसके अंदर दवाई को, पाउडर को कंप्रेस करके दे दिया जाता था। ठीक है, तो अब स्टार्टिंग समझे इसकी। The cachet is a dosage form that has become extinct, जो अब एक्सटिंक्ट हो गई है, मतलब नहीं है, यूज में नहीं आती है। It was developed in 1800 so that patient could take bitter powdered medicine more easily. चावल का पेपर इसलिए इस्तेमाल किया था ताकि पेट के अंदर जाके वो गल जाएगा, और जो कड़वी दवाइयां होती थी उसके इस्तेमाल के लिए, उसको हम चाहते थे कि कड़वी दवाइयां पेशेंट इजीली खा सके, उसके लिए हमने ये टेक्निक ईजाद की थी। ठीक है, और छठे नंबर पे आता है कंप्रेस्ड पाउडर, जो कि टैबलेट की फॉर्म में, जिसको हम ऑलरेडी कवर कर चुके हैं टैबलेट के अंदर। क्लियर हुआ? ठीक है, खास खास चीजें मैंने यहाँ कवर करा दी बेटा, और इतना पढ़ना पड़ेगा क्योंकि powders एंड granules हैं। डायरेक्ट इंसफ्लेशन वाला क्वेश्चन आया तब भी उसके अंदर डस्टिंग, मेडिकेटेड डस्टिंग पाउडर का जिक्र करना पड़ेगा। ठीक है, तो और डस्टिंग पाउडर है वो तो फिर डस्टिंग पाउडर हमारे सिलेबस में है ही। क्लियर है, बात समझ में आ गई? ठीक है, तो डस्टिंग powders और इंसफ्लेशन, ये इनका आपस में रिलेशन समझ में आ गया। <coughs> ओके, आगे आते हैं। फिर हमारे पास एक और तरह के पाउडर हैं जो हमें पढ़ने हैं, वो है एफरविसेंट पाउडर। क्या होते हैं ये? Effervescent powders contain material which react in the presence of water evolving carbon dioxide. One marks question बेटा मार्क कर लेंगे। एफरविसेंट में जो बुलबुले निकलते हैं ना, जैसे कि हमारा इनो होता है, जो बुलबुले निकल रहे हैं, क्या है वो? दैट इज कार्बन डाइऑक्साइड है। This class of preparation can be supplied either by compounding the ingredient as granules और dispensed in the form of salt. ठीक है, जो इस क्लास की प्रिपरेशन होती है वो कंपाउंड की जाती है ग्रेन्यूल के फॉर्म में या सॉल्ट के रूप में। ठीक है, for evolution of gas two constituents are essential. बेटा ये मार्क करेंगे, गैस बनाने के लिए हमको दो चीजें चाहिए होती हैं, ए सॉल्युबल कार्बोनेट, एक सॉल्युबल कार्बोनेट। कार्बोनेट पता ना, CO3 वाले जो कंपाउंड होते हैं, such as sodium bicarbonate and an organic acid such as citric acid और टार्टारिक एसिड। वेरी इंपॉर्टेंट, यहां से क्वेश्चन आएगा। तो एफरवेसेंट पाउडर में और कुछ नहीं है, इन दो चीजों का इस्तेमाल किया जाता है। मेन इंग्रेडिएंट तो होता ही अलग से, और इन दो चीजों का इस्तेमाल करके हम लोग क्या पैदा करते हैं, गैस बनाते हैं, मतलब गैस जो बुलबुले छूटते हैं ना उसको बनाने के लिए। क्लियर है बातें?
फिर क्या है, the preparation can be supplied either as a bulk powder और distributed in a individual powder. अब जो प्रिपरेशन हमारी बनके तैयार हो गई है, बना लिया हमने, या तो बल्क पाउडर में दे देंगे उसे, या एक एक जो इंडिविजुअल पाउचेस होते हैं उसके अंदर पैक करके दे देंगे। There are three alternative method of dispensing effervescent powder based on the nature of prescription. हम तीन प्रकार से इसको क्या कर सकते हैं, डिस्पेंस कर सकते हैं। क्या क्या प्रकार है इसकी और क्या क्या कंडीशन है। If the effervescent salts are prescribed to be dispensed in bulk form, अगर हम उसे बल्क फॉर्म में दे रहे हैं, नो ग्रेनुलेशन इज नेसेसरी। अब यहां पर ग्रेनुलेशन करने की जरूरत नहीं है। The ingredients are mixed uniformly, जो इंग्रेडिएंट्स होते हैं उनको हम अच्छे से मिला देंगे, एंड डायरेक्शन स्टेटेड, और दिशा निर्देश दे देंगे कि कैसे खाना है, on the label to add the prescribed quantity to the water before use, और कह देंगे कि इतनी क्वांटिटी को पानी में डाल ले और खा ले। ठीक है, पहली कंडीशन बल्क में दे दिया। If the effervescent salt is prescribed in divided dose, ठीक है, अब देखो बेटा, अगर डायरेक्ट इसको पढ़ाया जाए, अब डिवाइडेड डोज यहां लिखा हुआ है, अब डिवाइडेड वाला जो पाउडर हमने ऊपर पढ़ लिया था, तो अब यहाँ पे बार बार पढ़ाने की जरूरत नहीं है। यही वजह है कि ऊपर वाला कॉन्सेप्ट हमने बताया है वो इसीलिए बताया है, इसके अंदर की जो बातें इस्तेमाल होंगी वो आपको क्लियर होनी चाहिए। ठीक है, if the effervescent salt prescribe किया गया है डिवाइडेड डोज के अंदर पार्ट में, the ingredients which cause effervescence on mixing with water are enclosed separately in paper. अब जो granules एफर्वेसेंस क्रिएट करते हैं उसको हम अलग-अलग पेपर में पैक करेंगे। ठीक है, ऑफ डिफरेंट कलर, अलग-अलग पेपर रहेगा, उनका कलर भी अलग रहेगा। द पेशेंट इज एडवाइस, और पेशेंट को कहा जाएगा to take one powder of each colour, दोनों में से एक एक पाउडर ले, ऐड वाटर बिफोर यूज, और उसके अंदर पानी मिलाए यूज करने से पहले। Quantities of the sodium bicarbonate and the organic acid are equimolar in proportion. जो सोडियम बाइकार्बोनेट होता है और ऑर्गेनिक एसिड होते हैं इक्विमोलिकुलर, उनके जो मोल्स होते हैं इक्वल रखे जाते हैं ताकि बुलबुले सही से बने। In the third case the product contain all the ingredients mixed into granular form. तीसरा केस क्या है, हम लोग उसको ग्रेनुलर फॉर्म में कन्वर्ट कर लेते हैं और ग्रेनुलर फॉर्म में सारे के सारे इंग्रेडिएंट्स पहले से ही मिलके रखे हुए हैं। ठीक है ना, तो तीन तरीके हैं, बल्क में, डिवाइडेड डोज में या ग्रेन्युलर फॉर्म में, तीसरी भी तरीके से हम इसको दे सकते हैं। बात समझ में आ गई, क्लियर है बातें, पाउडर की बातें समझ में आ रही है बेटा? पढ़ना पूरा है, ये मत सोचना कि स्टार्टिंग में जो पढ़ा दिया है वो बेकार था। बहुत जरूरी है, वो कॉन्सेप्ट नहीं आएगा तो अंदर की बातें समझ में नहीं आएगी, अंदर लिखने में बहुत दिक्कत आएगी। ठीक है ना, फटाफट जाओ, मुंह धुल लो, ठीक है, और पानी वानी पी लो, थोड़ा और बचा है बस, ठीक है, आधे घंटे की क्लास और है, फटाफट खत्म हो जाएगा ये। क्लियर करें स्टार्ट? धुल लिया मुंह, पी लिया पानी, पी लिया ना, ठीक है, आ जाओ। चलो प्रॉब्लम विद पाउडर। अब समझते हैं पाउडर के साथ दिक्कतें क्या क्या है। आखिरकार पाउडर क्या आसान काम है, कुछ तो प्रॉब्लम आती होंगी। तो क्या क्या पाउडर? पहला है वोलेटाइल सब्सटेंस। हम जिस ड्रग को पीस करके पाउडर बना रहे हैं और उसके अंदर अगर कोई वोलेटाइल सब्सटेंस है, क्या सब्सटेंस है? वोलेटाइल, जो उड़ जाएगा, तो, तो फिर हमारा वो बेकार हो गया पाउडर, मेन इंग्रेडिएंट तो उड़ के चला गया। तो देखो क्या होगा, vegetable drugs contain volatile oils. जो वेजिटेबल ड्रग्स होते हैं उनके अंदर क्या होता है, वोलेटाइल ऑयल्स होते हैं। To prevent the loss the vegetable drug must be powdered lightly. बहुत हल्का पाउडर किया जाता है उसको, बहुत ज्यादा घर्षण करके पाउडर नहीं करेंगे। Volatilization of menthol, camphor and essential oil may happen on incorporation. जब उनको मिक्स कर रहे हो, बना रहे हो, इनकॉर्पोरेशन का मतलब यही होता है कि जब उसको प्रिपेयर कर रहे हैं तो हो सकता है ये वोलेटिलाइज हो जाएं। सॉल्यूशन, इसका उपाय क्या है, क्या करें कि ये ना हो। This is prevent to minimise by double wrapping. हम उसको डबल पैक करेंगे, पैकिंग डबल करेंगे उसकी। The inner wrapper may be of wax paper and the outer wrapper may be thick paper. जब डबल पैकिंग करेंगे तो इनर वाला वैक्स पेपर रहेगा और आउटर वाला थिक पेपर रहेगा, जिससे कि वो डायरेक्ट टच में ना आए एटमॉस्फेयर के और वोलेटिलाइजेशन ना हो। ठीक है, अब इसको हम पहले भी पढ़ा था जब पढ़ रहे थे hygroscopic and deliquescent powder. Hygroscopic क्या होते हैं, जो मॉइस्चर को एब्जॉर्ब कर लेते हैं, चिप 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 हो जाएंगे। और डेलिक्वेशन क्या होते हैं, मॉइस्चर को एब्जॉर्ब करेंगे और वो पानी ही बन जाएंगे, फिर लिक्विड में बदल जाते हैं। एग्जाम्पल क्या है, ammonium chloride, phenobarbitone, sodium bromide, sodium iodide, potassium citrate, zinc chloride. ठीक है, तो ये भी एक प्रॉब्लम आती है हाइग्रोस्कोपिक और डेलिक्वेशन। सॉल्यूशन क्या है, प्रिपेयर इन ग्रेनुलर फॉर्म। हम ऐसे powders को ग्रेन्यूल की फॉर्म में प्रिपेयर करेंगे। Should not be finely powdered. हम इसको बहुत ज्यादा महीन नहीं करेंगे, क्योंकि जितना ज्यादा महीन करेंगे उतना ज्यादा हाइग्रोस्कोपिसिटी बढ़ जाती है। डबल रैपिंग करेंगे और ह्यूमिड वेदर अगर रहेगा तो further wrapping in plastic paper और एल्यूमिनियम फॉइल। अगर वेदर ह्यूमिड है तो उसको और फर्दर आगे पैकिंग बना देंगे। तो ये इसके सोल्यूशंस हैं कि अगर हाइग्रोस्कोपिक और डेलिक्वेशन है तो हम उसको किस तरह से बचाएंगे। क्लियर। एफ्लोरेसेंट पाउडर क्या होते हैं ये? Some crystalline substance liberate water of crystallization on exposure to humid atmosphere और during trituration and become wet. कुछ पाउडर ऐसे होते हैं जिसको हम लोग ट्राइटुरेट कर रहे हैं जिस समय, तो वो ट्राइटुरेट क्रिस्टलाइन है, उसके अंदर, उसके अंदर जो वाटर के मॉलिक्यूल होते हैं वो बाहर निकल आते हैं, है ना। जैसे हम लोग पढ़ा होगा, जैसे कि कोई फॉर्मूला ले लेते हैं, मान लो मान लो A B dot H two O, तो क्रिस्टलाइजेशन ऑफ वाटर जुड़ा रहता है ना, वो क्या होता है, बाहर निकल के आ जाएगा और उसको गीला कर देगा, स्टिकी कर देगा और लिक्विफाई कर देगा। एग्जाम्पल है caffeine, citric acid, ferrous sulphate. तो ऐसे में फिर वो पाउडर पाउडर नहीं रह जाएगा। सोल्यूशन क्या है, यूजिंग कॉरेस्पॉन्डिंग एनहाइड्रस साल्ट। हम लोग क्या करेंगे, एक एनहाइड्रस साल्ट का इस्तेमाल करेंगे जिसके अंदर वाटर मॉलिक्यूल ना हो, या फिर use of inert substance by mixing before incorporating with other ingredients. कुछ ऐसा सब्सटेंस मिक्स कर देंगे जो इनर्ट होगा, जिसका कोई इफेक्ट नहीं होगा, लेकिन वो पानी के मॉइस्चर को अगर निकलेगा तो एब्जॉर्ब कर लेगा। ठीक है, फिर आता है यूटेक्टिक पाउडर। यूटेक्टिक वर्ड को हम पहले ही पढ़ चुके हैं। क्या होते हैं, जब दो चीजें आपस में मिलती हैं और एक नई चीज बन जाती है और वो लिक्विड बन जाती है। ठीक है, when two or more substances are mixed together, जब दो या दो से ज्यादा सब्सटेंस को मिक्स करते हैं, दे लिक्विफाई, वो लिक्विफाई हो जाते हैं। ठीक है, हुआ क्या, ए प्लस बी किया, क्या बन गया, ए बी। अब ए बी का जो मेल्टिंग पॉइंट होता है वो रूम टेम्परेचर से भी नीचे हो जाता है, तो वो क्या बन जाएगा, लिक्विड बन जाएगा। ये, ये तो सॉलिड थे, दोनों को मिक्स किया, ये लिक्विड बन गया। Due to the formation of new compound which has lower melting point, जो नया कंपाउंड बना है दो पाउडर को मिक्स करने के बाद, तो क्या हो गया है, उसका मेल्टिंग पॉइंट बहुत कम है, तो वो रूम टेम्परेचर पे भी लिक्विड हो गया। Example menthol, thymol, camphor, aspirin और फेनासेटिन। सोल्यूशन क्या है, इसके दो तरीके हैं। Dispense as separate set of powder, हम क्या करेंगे, उन दोनों को मिक्स नहीं करेंगे, उन दोनों को मतलब पीस लेंगे और अलग-अलग पैकिंग करेंगे और कह देंगे कि खाने से पहले मिला लेना। With direction that one set shall be taken as a dose, एक सेट, एक इसमें से एक इसमें से मिला करके फिर खाना है। और use of inert absorbent like magnesium carbonate and to be mixed gently, inert substance का इस्तेमाल कर लेंगे जिससे कि जो ये लिक्विफाई हो रहा होगा, यानी कि पानी जो बन रहा होगा वो पानी उसको बनने नहीं देगा, वाटर के मॉलिक्यूल को एब्जॉर्ब कर लेगा। क्लियर है? नाउ एक्सप्लोसिव पाउडर, ऐसा भी होता है कुछ पाउडर आपस में मिलके फट जाते हैं। ठीक है, when an oxidising substance like potassium chlorate, ये ऑक्सीडाइजिंग है, is mixed with reducing substance such as tannic acid, there is a chance of explosion, यहाँ पे ब्लास्ट होने का चांस होता है। सोल्यूशन क्या है, जहाँ तक संभव हो, as far as possible such prescription should not be dispense, कोशिश करें ना दें, इसका सब्स्टिट्यूट दे दें। Powder of each ingredient separately in a mortar and mix them lightly. Powdered each ingredient, हर एक दोनों को अलग-अलग पीसें, ठीक है, एंड मिक्स देम लाइटली, और बहुत हल्के से उसे मिलाएँ, बहुत तेजी से ना मिलाएँ। Powder each ingredient separately and dispense them in separate powder paper with suitable direction. और फाइनल लास्ट तरीका क्या है, दोनों को अलग-अलग करें और उसको डिस्पेंस कर दें और दिशा निर्देश दे दें कि खाने से पहले इसको मिला लेना है और फिर खा लेना है। क्लियर है?
पोटेंट ड्रग, पोटेंट ड्रग क्या होता है हमको पता था, हमने ऊपर पढ़ लिया है। Small quantities of potent drug should not be weighed on dispensing balance, क्योंकि वो बहुत छोटी क्वांटिटी में ही बहुत ज्यादा असरदायक होता है, वो छोटी क्वांटिटी नापना आसान नहीं होती है, तो हम लोग क्या करते हैं उसको ज्योमेट्रिक डाइल्यूशन के मेथड की हेल्प से उसकी क्वांटिटी को बढ़ा लेते हैं। क्लियर है बातें? यहां तक बातें क्लियर हैं? तो पाउडर हमारा यहां पर फिनिश हो गया। <laughs> ठीक है, ओके, करें स्टार्ट granules को। तो granules इसके बारे में हम लोग काफी हद तक जानते हैं, ठीक है। तो ये पिक्चर से समझ में आ गया होगा, कैप्सूल होते हैं उसके अंदर आपने देखा होगा, ये ही होते हैं granules, दानेदार, ठीक है ना। पाउडर होता है, पाउडर को हम लोग चिपका लेते हैं, ठीक है। तो देखते हैं granules क्या है हमारे पास। तो granules आर एग्रीगेशन। एग्रीगेशन क्या होता है? जो चीजें आपस में जुड़ जाती हैं, गुच्छा बना लेती हैं, उसको हम लोग क्या कहते हैं? एग्रीगेशन। तो granules are aggregations of fine particle. Fine particle मतलब पाउडर का एग्रीगेशन होता है in a mass of about spherical shape, और लगभग इसका शेप कैसा होता है? स्फेरिकल होता है। Prepared for solids which are to be administered orally in large quantity. ये खास करके तब बनाए जाते हैं ऐसे सॉलिड के तौर पे जिनकी लार्ज क्वांटिटी में हमको जब खाना होता है। They can not be prepared as tablet और capsule because of large dose, क्योंकि कुछ ऐसे पाउडर है जिसको लार्ज डोज में हमको खाना है तो टैबलेट और कैप्सूल के फॉर्म में हम इसको नहीं बना सकते क्योंकि वो बहुत छोटे होते हैं। Difficult to dispense as such in powder form because of bitter and nauseous taste. कई बार कुछ पाउडर ऐसे होते हैं जिनका टेस्ट बहुत गंदा होता है, नॉइजियस होता है, तो हमको उन्हें granules की फॉर्म में कन्वर्ट करके देना पड़ता है, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं difficult to convert into liquid because of stability problem. कई बार हम लोग क्या कर सकते हैं, करते हैं कि ये लिक्विड की फॉर्म में बनाना तो चाहते हैं लेकिन वो उस फॉर्म में भी हम लोग नहीं बना सकते हैं क्योंकि स्टेबिलिटी प्रॉब्लम है, वहां पर वो स्टेबल नहीं रहेगा chemical. The only alternative is to prepare granule. और आखिरी में जो हमारे पास वो बचता है क्या उपाय, कि हम भैया granules ही बना लें तो ही फायदा है, अदरवाइज कोई और तरीका कामयाब नहीं होगा। सिंपल, ठीक है। तो अब यही सारी बातें एक इस तरीके से समझ लें, यही सारी बातें एडवांटेज के तौर पे समझ लें, या ये समझ लें why we prepare granules when we have powder. हमारे पास जब पाउडर है तो हम ग्रेन्यूल बना के कर क्या रहे हैं, तो क्या कर रहे हैं आओ देखें। अवॉइड पाउडर सेग्रीगेशन। अब होता क्या है, सेग्रीगेशन मतलब अलग-अलग हो जाना, पाउडर के अलग-अलग होने को बचा रहे हैं। इसका क्या मतलब है, if the powder is composed of particle with different dimensions and different densities. ऊपर हमने साइज देखा था, पार्टिकल का साइज थोड़ा सा बड़ा है, किसी का छोटा है, अलग-अलग टाइप का, या दो पाउडर है वो एक समान नहीं है। ऐसी स्थिति में क्या होगा, हल्के पाउडर उड़ जाएंगे, भारी पाउडर रह जाएंगे।
ठीक है, तो उनका डिस्ट्रीब्यूशन एक समान नहीं हो पाता है। ऐसी स्थिति में ताकि वो अलग-अलग ना हो जाए, सेग्रीगेट ना हो जाए, हम उसको चिपका करके ग्रेन्यूल बना लेते हैं। If the powder is compose of particle with different dimension, अगर उनके डायमेंशन अलग-अलग है, शेप साइज डिफरेंट डेंसिटी अलग-अलग है उनकी, a separation between these particle will occur, ये पार्टिकल अलग-अलग हो सकते हैं। देखा है ना तुम लोगों ने, जब कोई वो होता है चावल या कोई चीज तो हम इस तरह हिलाते हैं तो मोटे-मोटे पार्टिकल ऊपर आ जाते हैं और हल्के-हल्के पार्टिकल नीचे बैठ जाते हैं। To enhance the flow of powder, powder उतना अच्छा फ्लो नहीं करता है जितना अच्छा फ्लो granules करते हैं। ग्रेन्यूल देखा है एकदम से झरझरातेदार एकदम गिरता है, पाउडर को गिराओ तो वो चिपका रहता है। ये तो पता है ना, आज जाना घर में आटा लेना, आटे को इस तरह से ले उठाना और इस तरह से गिराना, और वहीं पे नमक लेना, नमक देखो एकदम फ्री फ्लो करता है लेकिन आटा नहीं करेगा, ठीक है। तो enhance the flow of powder, higher flowability gives better filling of dies और कंटेनर ड्यूरिंग अ वॉल्यूमेट्रिक डोज। अगर हमें कोई डाई के अंदर भर के कोई डोज बनानी है, टैबलेट कैप्सूल वगैरह, तो फ्लोएबिलिटी अच्छी होनी चाहिए जिससे कि प्रॉपर काम कर सके और हम लोग डोज बना सके। Granules have higher porosity than powder. अच्छा, पाउडर को पिचकाना थोड़ा सा मुश्किल है, लेकिन जो granules होते हैं ना उनको हम ज़्यादा मात्रा में कंप्रेस कर सकते हैं, क्योंकि powders जो होते हैं ना उनके बीच में एयर बहुत ज़्यादा ट्रैप हो जाती है। अब ग्रेन्यूल्स तो में क्या बहुत सारे पाउडर चिपक गए हैं, अब जितने powders, इतने सारे पाउडर चिपक करके एक ग्रेन्यूल बना लिया है, तो इनके बीच की जो एयर है वो क्या हो गई, उतनी एयर तो खत्म हो गई ना, तो इसीलिए वो एयर खत्म हो गई तो वो ज्यादा कंप्रेस कर सकते हैं हम लोग इसको। The granulation of toxic material will reduce the hazard of generation of toxic dust which may arise during the handling of the powder. अगर कोई टॉक्सिक सब्सटेंस है और हम उसको हैंडल कर रहे हैं पाउडर के रूप में, तो वो उड़ सकता है, उड़ करके हम लोग इनहेल कर सकते हैं, आंख में जा सकता है, नाक में जा सकता है। और अगर वो ग्रेन्यूल की फॉर्म में है, हमने उसका ग्रेन्यूल कर लिया है, तो जब हम उसे हैंडल कर रहे हैं, इधर उधर, इधर से उधर लेके जा रहे हैं, तो उसमें डस्ट नहीं उड़ती है। Material which are slightly hygroscopic, वही वाला आगे ऊपर वाला कॉन्सेप्ट, अगर वो हल्का सा हाइग्रोस्कोपिक है, क्योंकि पाउडर का सरफेस एरिया बहुत ज्यादा होता है, बहुत जल्दी मॉइस्चर पकड़ता है। May adhere and form a cake if it is stored as powder. जो बहुत हल्के से हैं वो क्या चिपक जाएंगे और केक फिर टाइट से हो जाते हैं वो, है ना। तो उससे बचने के लिए भी हम लोग क्या बना रहे हैं, granules बना रहे हैं। तो यही सारे फायदे हैं ग्रेन्यूल के, और इसी वजह से हम लोग ग्रेनुलेशन करते हैं। Technologically granules are used according to two vision. Technically बात करें वो तो हो गया कि हाँ हमारा फायदा है। टेक्निकल, टेक्निकल देखें, अगर मशीन के बेस पे बात करें तो हमारे पास यहाँ पे दो विजन होते हैं, दो चीज देखते हैं हम लोग। क्या देखते हैं, as a true and proper pharmaceutical dosage form this granules are used to prepare an instant solution और सस्पेंशन। ठीक है ना, इससे हम अगर सस्पेंशन और सोल्यूशन बनाना चाहें तो तुरंत बनता है, पाउडर से नहीं बनेगा। ठीक है, granules can be packed as bulk granule, एक ये भी फायदा है, हम उसे बल्क में भी पैक कर सकते हैं और डिवाइडेड granules के फॉर्म में भी पैक कर सकते हैं।
दूसरा फायदा क्या है टेक्निकली देखें अगर हम लोग, semi finish product for the preparation of tablet and other dosage form. Tablet बनाना है, कैप्सूल बनाना है, उसके लिए ये सेमी फिनिश प्रोडक्ट होता है। इसके बाद हम टैबलेट या कैप्सूल फटाक से बना सकते हैं, जो कि बनाना फिर काफी आसान हो सकता है। टैबलेट हमने ये चीज पढ़ी है। Usually granules have an have an excellent compressibility, compress होने की क्षमता इनकी काफी अच्छी होती है, तो टैबलेट वगैरह काफी अच्छे से इनसे प्रिपेयर हो जाते हैं। मेथड ऑफ ग्रेनुलेशन पढ़ चुके हैं हम लोग, three method discuss in tablet topic, तो हम यहां उसको नहीं पढ़ेंगे। यहां सिर्फ मैंने एक छोटा सा वो दिखा दिया है कि देखो क्या हो रहा है। ये पाउडर है, एक बड़ा है, थोड़ा छोटा है, बहुत छोटा है। बाइंडर ड्रॉपलेट डाले हमने, ये आकर के इसे चिपक गए, ये और चिपक गए, फिर इस तरह से ये बन गया। तो यहां से तो इमेज क्लियर हो गई होगी। अब ये जो इस तरह से गुच्छा सा बन गया है, ठीक है, इसको हम लोग क्या कहते हैं, ग्रेन्यूल कहते हैं। ठीक है, यहां पे थोड़ा सा मैंने लिख दिया, पूरा डिटेल नहीं किया, डिटेल में जाना है तो आप यहां जाएंगे टैबलेट वाले टॉपिक में। यहां थोड़ा सा क्या लिख दिया मैंने, drug is mixed with sweetening agent, colouring agent and suitable granulating agent. भाई सब कुछ मिला देंगे ना, क्योंकि अब तो वो सब चिपक ही चिपक ही रहा है। स्वीटनिंग एजेंट डाल देंगे, कलरिंग एजेंट डाल देंगे, ग्रेनुलेटिंग एजेंट डाल देंगे, मिक्स कर देंगे, add to get a damp mass. फिर हमको एक डैम्प मास मिल जाता है, जैसे नहीं आटा जैसा होता है, जैसे हमने आटा मार दिया, थोड़ा स्टार्टिंग स्टेज होती है तो डैम्प मास मिल जाता है। फिर हम लोग क्या करेंगे, वो लगभग पूरा आपस में चिपका हुआ है, ठीक है, pass through sieve ten to make granule. फिर उसके बाद हम लोग जो सीव होता है ना, सीव के अंदर से ऐसे करके प्रेस कर देंगे तो वो दानेदार दानेदार सीव से छन करके बाहर आ जाता है, है ना। एक आटा ले लो गीला और उसको जैसे नमकीन बनाते हैं ना, ऐसे प्रेस करके छलनी से फिर निकल निकल के granules गिरते हैं करके, उसी टाइप से ड्राई कर लेंगे 60 degree in hot air oven and the dried granules are pass through sieve number 20, ताकि क्या है कोई बड़े बड़े हैं तो वो मतलब बड़े या आपस में चिपक गए हैं ज्यादा, कोई बहुत महीन है या कोई बहुत बड़े हैं तो उनको हम लोग क्या कर लेते हैं, सीव नंबर 20 से छान लेंगे तो हमारे पास एक फिक्स ग्रेन्यूल, फिक्स शेप के granules आ जाते हैं। और स्टोर करेंगे ड्राई वेल क्लोज वाइड चौड़े मुंह वाले कंटेनर में। Nowadays antibiotic in granules form for reconstitution are also prepared. आजकल एंटीबायोटिक भी आ रहे हैं जो ग्रेनुलर फॉर्म में, ठीक है, क्योंकि पाउडर फॉर्म में चिपक जाते हैं तो ग्रेनुलर फॉर्म में आजकल एंटीबायोटिक भी आ रहे हैं। सम granules की बात करें तो सस्टेन रिलीज granules बनाए जाते हैं, एंट्री कोटेड बनाए जाते हैं और एफरविसेंट granules भी बनाए जाते हैं। ये दोनों हमारे सिलेबस में नहीं है, एफरविसेंट हमारे सिलेबस में है, तो आओ फटाफट इसको हम लोग देखते हैं। तो एफरवेसेंट granules की बात करें, है ना, सीधा सीधा क्वेश्चन आता है व्हाट आर एफरवेसेंट granules. तो effervescent granules are coarse, coarse थोड़े से खुरखुरे होते हैं, टू वेरी कोर्स पाउडर या बहुत ज्यादा खुरखुरे हो सकते हैं, कंटेनिंग या मेडिसिनल एजेंट, इसके अंदर एक मेडिसिनल एजेंट होता है, in dry mixture usually composed of sodium bicarbonate. इसके अंदर सोडियम बाइकार्बोनेट बबल कहां से निकलेंगे, sodium bicarbonate, citric acid and tartaric acid, यही तीन ऊपर भी थे एफरवेसेंट पाउडर के अंदर।
When added to water the acid and base react to liberate carbon dioxide resulting in effervescence. ठीक है ना, यही चीज आ गई कि ये जब आपस में रिएक्ट करते हैं तो एफरवेसेंस बनता है, बुलबुले छूटते हैं और उन बुलबुलों में होता क्या है, CO2। The resulting carbonated solution mask the undesirable taste of medicinal agent. जो बुलबुले छूटते हैं ना, एफरवेसेंस आता है, जो रिजल्टिंग कार्बोनेटेड सॉल्यूशन, उससे वो करता क्या है, जो गंदा सा टेस्ट होता है ना दवाई का, उसको छुपा ले जाता है, तो हमको खाना क्या होता है, आसान हो जाता है। Effervescent tablet and granules are intended to be dissolve in water before use. जो एफरवेसेंट टैबलेट होती है या granules होते हैं वो पानी में घोल कर ही खाई जाएँगी, अदरवाइज दूसरे तरीके से नहीं ले सकते हम, डायरेक्ट नहीं खानी उसको। प्रिपरेशन की बात करें तो हमारे पास granules बनाने के दो तरीके हैं, द ड्राई और फ्यूजन मेथड, द वेट मेथड। ठीक है, क्या है फटाफट देख लें। ड्राई को कह लो हीट एंड फ्यूजन, फ्यूजन मतलब चिपकना, गर्म करेंगे और चिपक जाएँगे। इसमें क्या होता है, in fusion method the one molecule of water, ध्यान से देखना, present in each molecule of citric acid. जो सिट्रिक एसिड होता है उसके अंदर वाटर का मॉलिक्यूल रहता है। ये देखो यहां पर ये सिट्रिक एसिड है, यहां पर क्या है, वाटर का मॉलिक्यूल है एक। ठीक है, act as the binding agent for powder mixture. यहां पर यही वाटर का मॉलिक्यूल क्या करता है, बाइंडिंग एजेंट। हम क्या करेंगे, इसको हीट करेंगे। Before mixing the powder the citric acid crystal are powdered, उसको हम चूरा बना लेते हैं। ठीक है, मिक्स करने से पहले सिट्रिक एसिड के क्रिस्टल्स को हम लोग क्या बना लेंगे, चूरा बना लेंगे। And then mixed with other powder, फिर उसके बाद उसको हम लोग दूसरे पाउडर से मिक्स कर देंगे of the same size to ensure uniformity of the mixture. अब हमारा मिक्सचर बनके तैयार हो गया, हमने मिला लिया अच्छे से, ठीक है, पाउडर मिला लिए। After mixing the powder is placed in an oven at 34 से 40 डिग्री सेंटीग्रेड। मिक्स करने के बाद हम उसको एक ओवन में रख देंगे जहां पे वो हीट होगा 34 से 40 डिग्री सेंटीग्रेड में, और जब ये हीट होगा तो यहां से ये वाटर मॉलिक्यूल निकल के बाहर आ जाएगा। ठीक है, heating causes the release of water of crystallization, ये जो वाटर ऑफ क्रिस्टलाइजेशन है ये रिलीज हो जाएगा from the citric acid causing softening of powder. अब जब पानी बाहर आ जाएगा तो वो क्या करेगा, पूरा जो पाउडर है उसे चिपचिपा चिपचिपा कर देगा, चिपका लेगा। ठीक है, when it reach the proper consistency, जब यह एक प्रॉपर कंसिस्टेंसी, प्रॉपर कंसिस्टेंसी मतलब एक खास तरह का चिपचिपे मतलब गाढ़ा गाढ़ा हो जाएगा, it is removed from the oven, oven, इसको ओवन से निकाल लिया जाएगा and rub through the sieve produce large granule. फिर छलनी के ऊपर रख के इसे रगड़ दिया जाएगा तो जो दाने दाने नीचे आएंगे हमारे granules तैयार हो जाएंगे, क्योंकि पानी की वजह से वो पाउडर चिपक गया था। अब हमें केवल क्या कर लेना है, छलनी में से उसे निकाल देना है तो दाने बन जाएंगे हमारे। C four produce large granule, जो चार नंबर के सी वो बड़े ग्रेन्यूल बनाती है। Sieve eight produce medium size granules and sieve ten produce small granules. ठीक है, जब granules बन गए हमारे, ड्राई करेंगे granules को at 54 degree centigrade and transferred into air tight container, सुखा करके एयर टाइट कंटेनर में डाल देंगे। ठीक है, अब देखो हीट किया और फ्यूज, फ्यूज मतलब चिपक गए। यहां पे पानी का मॉलिक्यूल ऑलरेडी यहां मौजूद था पहले से, हमने बाहर से कोई पानी नहीं डाला। लेकिन जो दूसरा मेथड है वेट मेथड, यहां पर क्या है, the source of binding agent is not water of crystallization from the citric acid. यहां पे जो, जो बाइंडिंग एजेंट होता है ना, पानी नहीं, वो पानी नहीं होता है जो सिट्रिक एसिड से निकलेगा, but the water added to the mass powder as moistening agent, वो पानी होता है जो हम उसमें ऐड करते हैं बाहर से, ठीक है। In this method all of powder may be anhydrous, सारा का सारा पाउडर जो होता है वो एनहाइड्रस होता है, बिना पानी का होता है, as long as water is added, जब तक कि उसके अंदर पानी ऐड ना किया जाए, ठीक है। Just enough liquid is added to prepare a mass of proper consistency, उतना ही पानी ऐड किया जाता है कि वो एक थोड़ा सा गाढ़ा गाढ़ा से नहीं, मैंने बताया आटे जैसा हो जाए, आटा मरने का जैसा हो जाता है वैसा हो जाए। Then the granules are prepared, वो सीव में लगा करके दबाएंगे, नीचे granules तैयार हो जाएंगे, सुखाएंगे और पैक कर देंगे। क्लियर है बातें? प्रिपरेशन हो गई, एफरवेसेंट granules क्लियर हो गया। अब क्वालिटी कंट्रोल टेस्ट हम लोग कर सकते हैं, इसका वेट यूनिफॉर्मिटी टेस्ट होता है, डिसोल्यूशन प्रोफाइल होती है इसकी, कित-, कैसे डिसॉल्व होता है, और फ्राइबिलिटी टेस्ट, जो granules बन के आ गए हैं वो किस प्रकार टूट रहे हैं, ज्यादा तो नहीं टूट रहे हैं, चूरा चूरा ही हो जाए फिर दिक्कत हो जाएगी, फिर तो फायदा क्या हुआ ग्रेन्यूल बनने का। तो इस तरह से हम इसके टेस्ट ये कर सकते हैं। क्लियर है? और ये लेक्चर हमारा यहाँ पर खत्म हो जाता है, ठीक है। तो बेटा थोड़ा सा लेंथी था लेकिन एक ही बार में इसको फिनिश कर दिया ताकि इसके छोटे छोटे पार्ट ना बने, एक ही में पार्ट कवर हो गया। बाद बाकी अपना ऐप, काफी बच्चे इससे फायदा ले रहे हैं, ठीक है, बहुत सारे बच्चे जुड़े हुए हैं ऐप से और लाइव क्लास में आनंद लेते हैं पढ़ाई का। आप भी इससे जुड़ सकते हैं। बाद बाकी नोट्स लेक्चर के लिंक में मिल जाएगा, कोई प्रॉब्लम आती है तो मुझे कॉल करें। ये अपना ऐप है, सारी फैसिलिटीज मिलने वाली हैं और पढ़ाई बढ़िया से होने वाली है। और सबसे जरूरी चीज जो आपको करनी है वो रिवीजन करना है, तो रिवाइज करते रहें, पढ़ते रहें। All the best.